थी, आज भी बहुत ज्यादा रेलिवेंस है। ऋत बेसिकली क्या होता है कि हम लोग रोजाना एक चीज देखते हैं कि रोज सुबह सूर्य उगता है, शाम को सूरज ढल जाता है। रोजाना चांद आता है, वापस चला जाता है, कई बार नहीं आता। बारिश का मौसम आ गया, बारिश के मौसम के बाद में बारिश चली जाएगी, फिर सर्दियां आएगी, सर्दियों के बाद में ठंड आएगी, ठंड के बाद में बसंत आएगा, बसंत के बाद में वापस गर्मियां आएगी। क्या कभी गर्मियों के बाद में सीधी सर्दी आ गई? बीच के अंदर बारिश को स्किप कर दिया कि इस साल बारिश में नहीं आऊंगी, इस बार मैं रूस गई, ठीक है ना, इस बार मैं सर्दी नहीं पड़ूंगी, इस बार सीधी गर्मी गर्मी रहेगी। क्या ऐसा कभी हुआ? नहीं हुआ। ये सब की सब निरंतरता बनी हुई है, एक स्टेबिलिटी बनी हुई है। किस कारण से? ऋत के कारण से। जो जन्मेगा वो मरेगा, ये कंफर्मिटी है, ठीक है। जो आया है वो जाएगा। ये सब किसके कारण हो रहा है? ऋत के कारण। क्या किसी ने देखा जी बारह के बारह महीने सूरज लगातार ही चल रहा है? नहीं देखा। कुछ जगहों पे सूरज छह महीने रहता है, छह महीने रात रहती है, उसकी भी एक निरंतरता है, रेगुलरिटी है। तो बेसिकली जो ऋत है वो एक प्रकार की रेगुलरिटी है, it is a stability, it is a order, एक व्यवस्था है ये। वह व्यवस्था जो सत्य है, जिस सत्य को कोई नकार नहीं सकता, कोई ये नहीं बोल सकता कि आज सूरज नहीं उगेगा। सूरज छिप सकता है, उगेगा जरूर। बादल आ गए तो छिप जाएगा। कि आज पूर्णिमा है, आज चांद नहीं आएगा, ये एकदम वास्तविकता है, निरंतरता है, सत्य है। ये जो सत्य है वही है ऋत, कि हर हाल में जो चीज होनी है वह चीज ही ऋत है। ऋत एक प्रकार का फोर्स है, ऋत एक बल है, वह बल जो स्वतंत्रता लेके आता है कि धरती के जितने भी ब्रह्मांड के अंदर चीजें हैं वो एक स्वतंत्र रूप से विचरण कर रही है और स्वतंत्र तरीके से अपना काम कर रही है। धरती तीन सौ पैंसठ सही एक बटा चार दिन के अंदर सूरज का चक्कर लगाएगी, कंफर्म चीज है ये। सत्ताईस दिन में चांद धरती का चक्कर लगाएगा, कंफर्म है एकदम। धरती सूरज का ही चक्कर काटेगी, ये भी कंफर्म है। सभी चांद और तारे अपनी एक ही पोजीशन में रहेंगे, रोजाना पोजीशन नहीं बदलते कि पहले चांद घूम रहा था धरती के, आजकल सूरज घूमने लग गया, कि आजकल धरती के कौन चक्कर काट रहा है? सूरज, कि सन्नी काट रहा है, हवा का झोंका, तो सन्नी भी नहीं काटता। सबकी ये क्या बनी हुई है? निरंतरता, व्यवस्था, एक नियम और कायदों के तहत सभी लोग संचालित हो रहे हैं। लोग संचालित मतलब जितने ब्रह्मांड की जो पदार्थ हैं सारे इन्हीं चीजों से संचालित हो रहे हैं। एक निश्चितता है कि हम लोग पंचभूतों से ही बनेंगे तो पंचभूतों से ही बनेंगे, इसके अलावा दूसरी चीज से नहीं बनेंगे। एक निश्चितता है हर चीज की कि व्यक्ति आंखों से ही देख सकता है, एक निश्चितता है। कान से ही सुन सकता है, नाक से ही सूंघ सकता है, मुंह से ही बोल सकता है, जीभ से ही स्वाद ले सकता है। क्या है? निश्चितता। बुद्धि से ही सोच सकता है। हर चीज की एक निश्चितता है। ये जो निश्चित ऑर्डर है इसी को ही ऋत कहा जाता है। तो ऋत एक प्रकार की ब्रह्मांडीय व्यवस्था है, नॉट है कर्मकांडीय व्यवस्था। एक प्रकार की क्या है? It is a cosmic order which regulates all the material in the cosmos. ब्रह्मांड के अंदर सभी मटेरियल्स को रेगुलेट करने वाली, निरंतरता बनाए रखने वाली, उनको सिक्योरिटी देने वाली, सेफ्टी देने वाली, स्टेबिलिटी देने वाली, फ्रीडम देने वाली, एक कंटिन्यूटी देने वाली, कंफर्मिटी देने वाली जो व्यवस्था है वही है ऋत। धरती और ब्रह्मांड में सभी चीजों की निरंतरता, सुरक्षा, निश्चितता, उचितता, नियमितता जिस नियम के कारण आती है, जिस सिद्धांत के कारण आती है, वही सिद्धांत है ऋत का सिद्धांत। अगर इस सिद्धांत के साथ में कुछ भी दिक्कत की जाती है तो बहुत सारी समस्याएं आती है। बाद में वन बाय वन डिटेल में देखेंगे कॉमन समस्याएं ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, जंगलों में आग लगना, अराजकता फैलना, लॉ एंड ऑर्डर का बिगड़ना, स्टेबिलिटी न होना, किसी भी चीज की अनिश्चितता, व्यक्ति के द्वारा झूठ बोलना, झूठ है जो वास्तविक नहीं है, वास्तविक नहीं है तो मतलब रिलायबल नहीं है, विश्वसनीयता की कमी आना, ये सभी ऋत के अगेंस्ट की चीजें हैं। तो ऋत क्यों जरूरी है, व्यक्ति के लिए क्यों जरूरी है, प्रशासन में ऐसी क्या उपयोगिता है, साथ के अंदर ब्रह्मांड और प्रकृति के लिए ये क्यों जरूरी है, वह जानने के लिए इस ऋत को हमारे कोर्स में डाला गया है। और एज ए सिविल सर्वेंट हम लोग एक लोक सेवक बनेंगे तो हमारे को ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ना केवल लोक सेवकों को बल्कि एज ए ह्यूमन बीइंग, क्योंकि जो व्यक्ति ऋत को नहीं जानेगा वो ह्यूमन तो है लेकिन बीइंग नहीं बन पाएगा। क्योंकि हम लोग मेर ह्यूमन मतलब वी हैव ओनली ए जानवराना एग्जिस्टेंस, हमारा केवल मेर एनिमल अस्तित्व है, इसके अलावा हम लोग कुछ भी नहीं है। जिस व्यक्ति ने ऋत को जान लिया वो व्यक्ति बन गया है ह्यूमन बीइंग। तो हम लोग एक बीइंग बनने की प्रक्रिया के अंदर है। हम लोगों को प्रकृति जैसी पाई थी वैसी प्रकृति आने वाली पीढ़ियों के लिए छोड़ के जानी है। इस व्यवस्था को मेंटेन रखना है। अगर व्यवस्था मेंटेन नहीं रखेंगे तो हमारे को धरती को छोड़कर चांद और मंगल पे प्लॉट काटने पड़ जाएंगे और वहां पे जाना पड़ेगा। जाना गलत बात नहीं है, इसलिए जाना कि धरती रहने लायक नहीं रहेगी, जैसा स्टीफन हॉकिंस ने चेतावनी दी थी। He warned before his death that earth will be no longer for the human existence, यानी मानव के अस्तित्व के लिए धरती अब काम की नहीं रहेगी। इक्कीसवीं सदी, जब तक आप इक्कीस सौ सन इक्कीस सौ में पहुंचोगे उसके बाद आपको हर हाल में धरती छोड़नी ही पड़ेगी। इवन एलन मस्क भी कहते हैं कि धरती रहने लायक नहीं रहेगी, क्योंकि ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ग्लोबल वार्मिंग है, क्लाइमेटिक जो इश्यूज हैं, वो इतने इस लेवल तक पहुंच गए हैं कि हम लोग धरती पर रह ही नहीं पाएंगे। और ये कंडीशंस बननी स्टार्ट हो गई है। नई नई चीज़ों को देखना मतलब आपके साथ में कंडीशंस खराब है तभी तो नई की तरफ हम लोग जा रहे हैं। अदरवाइज जब पुरानी अच्छी होती है तो नई गाड़ी कौन लेता है? जब पुराना ही मकान अच्छा है तो नया मकान कोई नहीं बनाता। जब पुरानी किताब अच्छी है तो नया किताब के लिए कोई नहीं भागता। जब शिवांशु जी नई घड़ी एकदम बढ़िया है तो नई घड़ी के लिए भागेगा? नहीं भागेगा। दाल भात के अंदर व्यक्ति को आनंद आ रहा है तो दूसरी चीजों के लिए नहीं भागेगा। कब भागता है? जब वो खाने लायक नहीं रहती, रहने लायक नहीं रहती, पहनने लायक नहीं रहती। मेरा शर्ट पहनने लायक नहीं रहेगा उस दिन मैं इसको छोड़ूंगा, तब तक मैं इसको हर हाल में ही पहनूंगा। तो धरती भी रहने लायक नहीं रहेगी अगर हम लोगों के द्वारा ऋत के कॉन्सेप्ट को फॉलो नहीं किया जाएगा। तो ऋत क्या है? एक प्रकार की शक्ति है, बल है, जो ब्रह्मांड के अंदर स्वतंत्रता, सुरक्षा, उचितता, निश्चितता, सलामती, सत्य, व्यवस्था, कानून को बनाए रखती है। एक प्रकार की ये ब्रह्मांडीय व्यवस्था है जो सभी कॉस्मोस और प्लानिटरी बॉडीज साथ में ही प्रकृति का संचालन करती है। It regulate and move on all the concept in the ब्रह्मांड, यानी ये नियंत्रित करती है सबको और सबको आगे बढ़ाने का काम करती है। जिस शक्ति के कारण हम लोग आगे बढ़ते हैं वह ऋत होती है, जो हमें आगे बढ़ाए। जैसे विवेकानंद जी ने कहा था, उठो जागो तब तक मत रुको जब तक तुम्हें सफलता न ना मिल जाए, जब तक सफलता तुम्हें नहीं मिल जाए या जब तक तुम्हें लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। तो हम लोगों को जो लक्ष्य की तरफ ले जाने वाला कॉन्सेप्ट है वह ऋत है कि रीत में फॉलो करो। किसको फॉलो करो? रीत। इस रीत से ही रीत शब्द बना कि जो व्यवस्था चली आ रही है। रीत का मतलब क्या होता है? जो परंपरा चली आ रही है, जिस परंपरा को हमारे पूर्वज फॉलो कर रहे थे, हमारे द्वारा फॉलो की जा रही है, भविष्य में आने वाली हमारी प्रोजनीज फॉलो करेगी, वो रीत होती है। और यही जो कंटिन्यूटी है वही तो रीत है, जो सत्य है। जो सत्य है वही वास्तविक है, जो वास्तविक है वही विश्वसनीय है, जो विश्वसनीय है वही फॉलो किया जाता है, और जो फॉलो किया जाता है वही रीत है। और इस वास्तविकता को बनाए रखना हमारी जिम्मेदारी है, नैतिक जिम्मेदारी है। It is an obligation, it is a moral obligation, moral duty है एक प्रकार की। ऋत का जो वर्णन है वो ऋग्वेद में हुआ है, ऋग्वेद के अंदर इसका वर्णन है।
ऋग्वेद में 400 से 50 बार ऋत के बारे में बातें की गई है। चार वेद हैं। ऋग्वेद लिखा गया 1500 बीसी से लेके 1000 बीसी के बीच में। उसके बाद में उत्तर वैदिक काल आता है, उसके अंदर अथर्ववेद, सोमवेद और यजुर्वेद लिखे गए। ये वेद बाद के अंदर आते हैं। तो जो ऋग्वेद है उसके अंदर 450 बार से ज्यादा इंफेसिस दिया गया है ऋत के ऊपर। उसके अंदर सबसे ज्यादा इंफेसिस दिया गया पुरंदर पर, इंद्र का नाम बार बार आता है। उसके बाद में जो नाम आता है सबसे ज्यादा बार, वो किसका नाम है? ऋत का नाम है। कि ऋग्वेद में ये कहा गया है कि आप व्यवस्था बनाए रखो, व्यवस्था भी व्यवस्था बनाए रखें, कृपया अनुशासन को फॉलो किए, कृपया नियम कायदों का पालन करें। जब हम लोगों ने ऋत फॉलो नहीं किया तभी तो कोरोना आया, और कोरोना में जिन्होंने ऋत फॉलो कर लिया, मतलब जो लॉ एंड ऑर्डर और जो व्यवस्था बनी हुई थी उसको हम लोगों ने फॉलो किया, उनके कुछ नहीं बिगड़ा। जिन्होंने फॉलो नहीं किया उनके साथ में बुरी कंडीशन हुई। ठीक है, अगर हमारे द्वारा ये फॉलो बात कर ली जाती है कि रेगुलर क्लास में आना है और क्लास में आके मुझे पूरे ध्यान से पढ़ाई करनी है, पढ़ाई करने के साथ में जो आंसर राइटिंग कराई जाती है वो आंसर राइटिंग ढंग से करनी है, उसके अंदर हम लोग इरेगुलर नहीं होते, निरंतरता बनी रहती है, तो हम लोगों से हमारी जो आर एस और ias बनने की सफलता है कोई नहीं छीन सकता। क्योंकि दुनिया की जो सबसे बड़ी शक्ति है वह है ऋत, और ये ऋत ही क्या है? निरंतरता, कंटिन्यूटी, कन्फर्मिटी। इसलिए अलग-अलग लोगों के द्वारा ये बोला जाता है कि अगर कोई व्यक्ति रोजाना 10 घंटे काम करे और लगातार 1000 दिन तक काम करे तो उसको सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता। हर हाल में वह व्यक्ति व्यक्तित्व बन जाता है। He become person, become a personality. और पर्सनैलिटी बनने का एक तरीका है अनुशासन को फॉलो करना, कंटिन्यूटी को फॉलो करना, खुद को उस लक्ष्य के अंदर कन्फर्मिटी में ढाल देना कि मैंने इस लक्ष्य के अंदर अपनी जी और जान डाल दिया है। विवेकानंद जी के द्वारा कहा जाता है जीवन के अंदर एक लक्ष्य चुनो, उस लक्ष्य में अपनी जान डाल दो। जीना, मरना, खाना पीना, उठना बैठना, सोना, जागना, सभी के सभी उस लक्ष्य के अंदर समर्पित कर दो, तो तुम्हें सफलता हर हाल में मिल जाएगी। और सफलता पाने का एकमात्र तरीका यही है। तो ये सब कॉन्सेप्ट ऋत से ही उठाए गए हैं। ऋत भी तो इसी की बात बोलती है कि आपको निरंतरता बनाए रखनी है, अनुशासन बनाए रखना है, और जो पॉइंट है उसके साथ कंफर्मिटी देनी है। जब रेलवे, रेल के द्वारा पर्टिकुलर लाइन पे नहीं चला जाता तो रेल पटरी से उतर जाती है, डीरेल्ड हो जाती है, यानी अब उसके साथ में लगातार नहीं चल रही। और जो लगातार रेल चलती है वो 400-500 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, कितनी भी स्पीड से चल सकती है। हम लोग लगातार एक सीधे ट्रैक पे भागेंगे, हमारा किसी तरफ डाइवर्जन नहीं है, तो हम लोग हर हाल में सफलता पा लेंगे। हम लोगों के द्वारा कोई कानून व्यवस्था न तोड़ी जाए तो किसी प्रकार, प्रकार की अराजकता आएगी समाज में? नहीं आएगी, हमेशा शांति और व्यवस्था बनी रहेगी। तो यही बात किसके द्वारा बोली जा रही है? ऋत के द्वारा बोली जा रही है। ऋत ही वह व्यवस्था है ऋत ही वह व्यवस्था है जो दिन और रात की निश्चितता रखती है, ऋतुओं की निश्चितता रखती है, मौसम की निश्चितता रखती है, महीनों की निश्चितता रखती है, सालों की निश्चितता रखती है, जीवन और मरण की निश्चितता रखती है कि धरती सूर्य के चक्कर काटेगी, इसकी निश्चितता रखती है, चंद्रमा धरती का चक्कर काटेगा, इसकी निश्चितता रखती है। हर की इतना तापमान गर्मी में पड़ेगा और इतनी सर्दी सर्दियों में पड़ेगी, हर की निश्चितता रखने वाला जो सिद्धांत है वही सिद्धांत ऋत है। ऋत प्रकार का एक प्रकार से कंट्रोलेबल ऑर्डर है जो सबको नियंत्रित कर रहा है। जो कभी-कभी लगता है जी अपोनिच भगवान है, ये जो वास्तव में जो भगवान है वो है ऋत। इस ऋत को बनाए रखना बहुत ज्यादा, वास्तविक में अगर हम लोग किसी को भगवान का दर्जा दें वो ऋत को भगवान का दर्जा, क्योंकि ऋत सत्य है और सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है और शिव ही ईश्वर है, शिव ही भगवान है। तो जब भगवान ही ऋत है तो ऋत हमारे द्वारा फॉलो की जानी चाहिए। कर्मकांडीय व्यवस्थाएं अलग होती है और ब्रह्मांडीय व्यवस्थाएं अलग होती है। ब्रह्मांडीय व्यवस्थाएं वह व्यवस्थाएं होती है जो प्रकृति का नियंत्रण करती है, प्रकृति को मेंटेन रखती है, रेगुलेट रखती है, प्रकृति में किसी प्रकार का डिसऑर्डर नहीं आने देती। दिन और रात का बनना, ऋतुओं का आना, मौसम का आना, सूरज, धरती, चांद, तारों का एक रेगुलर फॉर्म के अंदर मूवमेंट लेना, रिवॉल्यूशन करना, रोटेशन करना, ये ब्रह्मांडीय व्यवस्थाएं हैं। और इन ब्रह्मांडीय व्यवस्थाओं को जो रेगुलेट करने वाला कॉन्सेप्ट है वो है ऋत का कॉन्सेप्ट। किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन? अब ऋत दो शब्दों से बना हुआ है, जैसे ऋत क्या है, ऋत ऐसे बनता है ऋत, या इसको हम लोगों के द्वारा ये ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। अलग-अलग किताबों, अलग-अलग जो कॉन्सेप्ट होते हैं लिखने के, वह अलग-अलग इस प्रकार से लिखा जा सकता है ऋत को। ये बना है री धातु से। कौन सा धातु? री धातु। ये री धातु है, अर्थात ये री धातु होता है। इस री धातु से ऋत शब्द का ओरिजिन हुआ है और री का मतलब होता है move on, to rise, to uphold, to go upward, to move again, to move towards, to follow, to maintain, to rise, to attain, to gain. यानी आगे बढ़ने का जो कॉन्सेप्ट है वही है री। री का मतलब होता है आगे बढ़ना, प्राप्त करना, ताकत से आगे बढ़ना, ऊर्जा से आगे बढ़ना, पाना, मिलन, व्यवस्था के साथ में मिलन, वही है री धातु। और री से ही क्या बना है? रित। तो हमारे को लगातार मूव ऑन करने की जो बात बोलता है वो कौन बोलता है? रित बोलता है। इसलिए गाना भी आता है ना, कि थक जाना नहीं तू कभी हार के, रुक जाना नहीं तू कभी हार के, यानी लगातार व्यक्ति को मूव ऑन करना होता है। तो ये इनर मोटिवेशन भी बनता है और बाहरी मोटिवेशन भी बनता है। कभी धरती को हमने रुकते हुए देखा, कभी धरती नहीं रुकती है। कभी सूरज को रुकते हुए देखा कि सूरज रुक गया, आज रेस्ट कर लेते हैं भाई साहब, मैं बहुत थक गया, पिछले अरबों सालों से मैं लगातार घूम रहा हूँ घूम रहा हूँ। ये कोई होता है क्या? मेरे को भी तो रेस्ट की जरूरत होती है। जैसे आप लोग संडे मनाते हो तो संडे मतलब सन का डे, तो मेरा भी तो दिन होता है। तो आज मैं क्या कर देता हूँ, डार्क डे कर देता हूँ। तुम्हारे दिन में भी क्या नहीं आएगा, रोशनी नहीं आएगी। अगर सूरज डार्क डे कर दे हमारा, तो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी कौन है? सूरज है। अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी सूरज अगर रुक गया मतलब सब कुछ ही रुक गया। तो सूरज की जो स्टेबिलिटी सिक्योरिटी मेंटेन कौन कर रहा है? ऋत कर रहा है। यह ऋत ही बोलता है कि जब तुम्हारे को अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी तुम्हारे को किससे मिली है? सूरज से। क्योंकि सूरज ने पेड़ पौधों को फोटोसिंथेसिस के लिए लाइट दी, लाइट दी तो उसने एच टू ओ को तोड़ा, H two O plus C O two chlorophyll और क्लोरोप्लास्ट के अंदर मिलके क्या बना दिया, C six H twelve O six plus oxygen बना दिया। जो सूरज की बनी हुई ऑक्सीजन को तुम ले रहे हो, सूरज के बनाए खाने को तुम खा रहे हो, उस फिर तुम लोग रुक क्यों रहे हो? तो जैसे सूरज आगे बढ़ता है लगातार तुम भी आगे बढ़ो, कभी हमें रुकना नहीं होना होता है। हमेशा व्यक्ति को प्रोग्रेस करनी होती है। कई बार हम लोग देखते हैं कि प्रोग्रेस नहीं, मैं तो डिग्रेड हो, डिग्रेस हो गई, मैं हार गया। हम हारते नहीं है वहां पे, हम लोग अनुभव प्राप्त करते हैं। हारता वह है जो कुछ भी नहीं करता, और हर व्यक्ति जीतता है जो कुछ ना कुछ करता है, तो उसके द्वारा कुछ ना कुछ प्राप्त की जाती है चीजें। और ये जो रीत होती है ये इंश्योर करती है कि आपने आज कर्म किए हैं उसका फल कल आपको हर हाल में मिलेगा। कल का मतलब अभी कर्म करूंगा, जस्ट थोड़ी देर बाद में, ये एक लॉन्ग टर्म के दौरान मुझे ये फल हर हाल में ही मिलेगा। तो आपके फलों को इंश्योर करने वाला कॉन्सेप्ट है वो है ऋत का कॉन्सेप्ट। हमारे फल को इंश्योर करता है, किसी भी हाल के अंदर ये दूर नहीं भगाता हमारे को फलों से हमें। तो ये कॉन्सेप्ट क्या है? ऋत का कॉन्सेप्ट। ठीक है, ऋत अर्थात होता है उचित, उपयुक्त, सही, सत्य, व्यवस्था, कानून, ऑर्डर। ये सभी कॉन्सेप्ट किससे आते हैं? ऋत से। जो उचित है वह ऋत है, जो उपयुक्त है वह ऋत है, जो सत्य है वह ऋत है, जो व्यवस्थित है वह ऋत है, जो कानून सम्मत है वह ऋत है, जो नियम कायदों परंपराओं से बंधा हुआ है, जो परंपराओं को संचालित करता है वह ऋत है। तो इस ऋत को हर हाल में व्यक्ति को फॉलो करना होता है, होता ही है। जो व्यवस्था से हमारा मिलन कराए, जो लक्ष्य तक हमें पहुंचाए, वही है ऋत है। कॉन्सेप्ट में कोई कंफ्यूजन? ऋत अर्थात होता है सत्य, उचित, सही, उपयुक्त, पथ्य, जो चलने योग्य हो, जो खाने योग्य हो, जो बहादुर हो, जो ईमानदार हो, जो अड़िग हो, अटल हो, स्थायी हो, स्टेबल है, सिक्योर है, रेगुलर है, कंफर्म है, स्टेबल है, अड़िग है, वही क्या है? ऋत है, नियम है, जो पवित्र कर्म है और जो देवताओं द्वारा कर्म किए जाते हैं वो ऋत है। जब व्यक्ति के द्वारा ऋत का पालन किया जाता है तो व्यक्ति के अंदर वह गुण विकसित हो जाते हैं जो देवताओं के अंदर गुण है। तो देवताओं वाले गुण बनने का मतलब होता है कंप्लीट पर्सनैलिटी। हमारा एक कॉन्सेप्ट होता है कंप्लीट पर्सनैलिटी क्या होती है। तो कंप्लीट पर्सनैलिटी वही होती है जो इन चीजों को फॉलो करती है। कंप्लीट पर्सनैलिटी का मतलब जो लगातार मूव ऑन करे। कंप्लीट पर्सनैलिटी का मतलब जो कि अपने मन, कर्म और वचन की सत्यता रखे, जैसा बोले जैसा सोचे वैसा ही वह करे, उनके मन में, वचन में, कर्मों के अंदर किसी प्रकार का डिफरेंस नहीं हो, वही तो कंप्लीट पर्सनैलिटी है। जिसका body build well body build हो, यानी जितने भी उसके शरीर के अंग काम कर रहे हैं, दिव्यांग व्यक्ति भी कंप्लीट पर्सनैलिटी हो सकता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का केवल मस्तिष्क काम कर रहा है, ओनली ब्रेन इज वर्किंग, वह भी कंप्लीट पर्सनैलिटी हो सकता है। उसके द्वारा नियम कायदों को फॉलो किया जाता है। कभी देखा ईश्वर ने नियम कायदों को तोड़ दिया हो, कि भगवान शिव ने नियम कायदे तोड़ दिए हो, भगवान विष्णु ने नियम कायदे तोड़ दिए हो? नहीं तोड़ते ये नियम कायदे। इसीलिए तो वो क्या है, भगवान है, ईश्वर है, इसलिए वो भजे जाते हैं। अगर भगवान के द्वारा नियम कायदों को तोड़ा जाता है तो भगवान डेमन बन जाते हैं। डेमन मतलब राक्षस बन जाते हैं। राक्षस कोई पहले तो सही थे, बाद के अंदर बुरे कर्म करने लग गए तो वो राक्षस बन गए। जिन लोगों ने अच्छा कर्म किया वो देवता बन गए। जिन्होंने रित को फॉलो किया वो देवता बन गए। जिन्होंने अनरित को फॉलो किया, रित का अलग कॉन्सेप्ट होता है, अनरित, वो राक्षस बन गए। राक्षस बेईमान होते हैं, असत्य निष्ठ होते हैं, काला धन भ्रष्टाचारी होते हैं। वो यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग करते हैं, क्लाइमेट चेंज के लिए रेस्पॉन्सिबल है, जंगलों में आग लगने के लिए वो रेस्पॉन्सिबल है, यानी extinction of the flora and fauna के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ऑल these are the राक्षसास। राक्षस का काम क्या है? लोगों को खाना। हमारे को एक कॉन्सेप्ट दिया गया माइथोलॉजी में कि राक्षस वो होता है जो खा लेता है, जंगल में आग लगा देता है, ठीक है ना, पूरा पानी सोख लेता है, बाढ़ लेके आ जाता है, पर्दे परले लेके आ जाता है, यानी आतताई होता है, तानाशाह होता है, भ्रष्टाचार करता है। वही तो राक्षस का कॉन्सेप्ट है। तो राक्षस जो गलत काम करे, जो अनरित के मार्ग पे चले, और जो रित के मार्ग पे चले वो देवता रहेगा। तो ये रित का कॉन्सेप्ट होता है। किसका कॉन्सेप्ट? रित का कॉन्सेप्ट, ठीक है ना। यह एक शाश्वत नैतिक व्यवस्था है। It is a eternal moral order. क्या है एक प्रकार की? इटरनल, eternal moral order, शास्त्रिक नैतिक व्यवस्था है। शाश्वत का मतलब जो लगातार लंबे समय से चला आ रहा है, यानी कि चीरकाल से जो चीज चली आ रही है उसे ही शाश्वत कहा जाता है, इटरनल होता है। एक दूसरा कॉन्सेप्ट है इफेमेरल, क्षणभंगुर, तो थोड़ी देर के लिए आया और फिर वापस चला गया। थोड़ी देर के लिए आने वाला सुख, थोड़ी देर के लिए मिलने वाली खुशी, ये सब मिलती है अनरित माध्यमों से। और जो शाश्वत चीजें होती है, शाश्वत सत्य शाश्वत, सत्य क्या है? ट्रूथ इज इटरनल, यानी कभी भी ट्रुथ के अंदर कोई तोड़ मरोड़ हो सकती है। जैसे ही ट्रुथ के अंदर तोड़ मरोड़ हुई वो अनृत बन गया, वो झूठ बन गया, असत्य बन गया। और ये मोरल ऑर्डर है, नैतिक व्यवस्था है। नैतिक व्यवस्था पुराने प्राचीन काल से चली आई, तभी हम लोग इस धरती पे रह पा रहे हैं, तभी पेड़ फल दे पा रहे हैं और फसलें अनाज दे पा रही है। जब भी गाय के द्वारा दूध दिया जाता है, भैंस के द्वारा हमें दूध दही दिए जाते हैं, घोड़ों पे हम लोग सवारी करते हैं, कुत्तों की वफादारी पाते हैं, चिड़ियाओं की चहचहाट सुनते हैं। ये सब किस कारण से हो पा रहा है? ऋत के कारण से। ऋत रहती है तब सतयुग आता है, ऋत में थोड़ी गड़बड़ होती है तब त्रेता युग आता है, और थोड़ी और ज्यादा गड़बड़ होती है तो द्वापर युग आता है, और जब ऋत में पूरी ही गड़बड़ हो जाती है तो कलयुग आता है। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग, ये ऋत के अनुसार ही बदलते हैं। वर्तमान में गड़बड़ किसकी आ रही है? ऋत की। अब ऋत से हम लोग किसकी तरफ आगे बढ़ने लगे हैं? अनऋत की तरफ बढ़ने लग गए हैं। इसलिए बोला जाता है अनीत कर रहा है तू, मतलब बदमाशी कर रहा है, बुरा काम कर रहा है। तो जो करेगा बुरा तो होगा भी बुरा। तो ऋत क्या करता है? हर चीज का हिसाब रखता है। जैसे चित्रगुप्त हमारी हर कर्मों का हिसाब रखते हैं, वैसे यम भी ऋत है, चित्रगुप्त भी ऋत है। सभी देवता ऋत में समाहित है, क्योंकि सभी देवता ऋत को फॉलो करते हैं। तो हमारे हर कर्म का हिसाब रखने वाला कौन है? ऋत है। बुरे काम का बुरा नतीजा, सुन भाई चाचा हाँ भतीजा, ठीक है। तो हर काम का क्या है? बुरा नतीजा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? यह अदृश्य सिद्धांत है। कैसा सिद्धांत है? अदृश्य सिद्धांत है। यानी ये क्या है? अदृश्य सिद्धांत, यानी दिखाई नहीं देता है ये। ऋत कभी भी किसी को दिखाई नहीं देता है, बस महसूस होता है। ऋत के अनुसार चले तो आपको महसूस होगा। तो क्या कभी किसी को खुशी दिखाई देती है कि दांत दिख गए मतलब खुशी दिखाई दे रही है? खुशी मन के अंदर होती है, ठीक है ना, ये देखने का। वैसे ऋत भी तो दिखाई देती है। फिर आपने बेहतर तरीके से पढ़ाई करी तो रिजल्ट बेहतर आया, तो रिजल्ट दिखाई दे रहा है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा कि आपने पढ़ाई करी, मैंने तो ऋत थोड़ी किया, पढ़ाई करी। तो पढ़ाई करना ही क्या है? ऋत है। ये अदृश्य सिद्धांत है जो कि हमारे को हर तरफ से देख रहा होता है, जो व्यवस्था को नियंत्रित कर रहा होता है। हमारी सारी व्यवस्था को कंट्रोल करने वाला सिद्धांत ऋत का सिद्धांत होता है। अगर कई बार हमें लगता है कि हम लोग बुरा कर्म कर रहे हैं और हमें कोई नहीं देख रहा, उस दौरान हमारे को एक व्यक्ति देख रहा होता है, वो ऋत है। वो ऋत को देखने वाला वरुण देख रहा होता है, ऋत का गार्जियन, गार्जियन ऑफ द ऋत, ऋत का संचालन करता है एक है वरुण। तो हमारे को जब कोई नहीं देख रहा होता उस दौरान हमारे को वरुण देख रहा होता है, क्योंकि वरुण ऋत का संचालन करता है। ऋत का देवता कौन है? ऋत का देवता वरुण देख रहा होता है। तो दो व्यक्ति तो दो व्यक्ति पृथ्वी के अंतिम कोने में जाके भी कोई अनैतिक काम कर रहे हो या अनैतिक प्लान बना रहे हो, कोई षड्यंत्र बना रहे हो, और उन्हें लगता है कि हम तुम्हारे अलावा कोई तीसरा नहीं है, तो ये उनकी वो गलत फहमी है। उनको एक व्यक्ति और देख रहा है, उनके साथ में एक व्यक्ति और है, वो व्यक्ति है वरुण। तो वरुण हमें ये बोलता है कि कोई ना कोई तुम्हें देख रहा है, तीसरी आंख कि तुम्हें हर समय देख रही है, सीसीटीवी कैमरा हर समय तुम्हें देख रहा है। वह कौन है? वरुण है। इसीलिए कहा जाता है व्यक्ति को हर हाल में, हर परिस्थिति के अंदर, हर जगह, हर सोच में नैतिक होना चाहिए। अगर हमारे द्वारा हमें लगता है कि मैं गलत काम कर दूंगा और मुझे कोई नहीं देखेगा, मेरा कोई कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है, किसी ने देखा ही नहीं, लेकिन एक व्यक्ति हमें देख रहा है, वो कौन है? वरुण देख रहा है। तो व्यक्ति के द्वारा किसी भी अनैतिक कृत्य में संलग्न संलग्न होने से पहले यह ध्यान रखना चाहिए। तो व्यक्तियों के द्वारा अनैतिक कृत्य इसलिए कर दिए जाते हैं कि उन्हें ऋत का मालूम ही नहीं है कि ऋत कुछ चीज भी होती है। व्यक्ति जब भ्रष्टाचार करता है तो उसे लगता है कि क्या तो रिश्वत मैं ले रहा हूं और मुझे कोई व्यक्ति रिश्वत दे रहा है, तीसरे व्यक्ति को मालूम ही नहीं है। तो जब तीसरे को मालूम नहीं तो मेरे साथ में क्या गड़बड़ होगी या मेरे साथ में क्या गलत होगा, मैंने कोई अपराध तो किया ही नहीं। अपराध तो तब है जब मालूम पड़े। तो ज्यादातर अपराधी कौन है? जिसका अपराध पता लग गया, और अपराधी कौन नहीं है जिसका अपराध पता नहीं लगा। ये तो क्या है, एक व्यवस्था, धरती की व्यवस्था है, कानूनी व्यवस्था है, लेकिन कभी ना कभी आपके अपराधों का आपको फल मिलता ही है। तो हर भ्रष्टाचारी व्यक्ति को कह तो प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से उसका फल भोगना ही पड़ता है। वह फल भुगवाने वाला जो व्यक्ति है, जो फल भुगवाने वाला देवता है, वह है वरुण। वरुण किसी को माफी नहीं देता। आपको लगे जी जैसे कठोर, ये सबसे ज्यादा कठोर पनिशर है ये सिनर्स का, जिसने किसी ने भी अपराध किया है, हर अपराधी को सजा मिलेगी, हर का न्याय होगा। ठीक है, वो कौन करेगा न्याय? वरुण न्याय करेंगे। वरुण की आंखों से, वरुण के कानों से, वरुण के नाक से, वरुण की नजरों से कोई नहीं बच सकता, क्योंकि वरुण ने पूरी धरती पर अपने दूत भेज रखे हैं, अपने स्काउट्स एंड स्पाइज को भेज रखा है, और वह स्काउट और स्पाइज पूरी धरती पे फैले हुए हैं और हर व्यक्ति के मोरल कंडक्ट की वह जानकारी रख रहे हैं। अगर किसी व्यक्ति ने कुछ भी गलत किया है तो वो स्पाई सीधा जाके वरुण को बताते हैं और वरुण को कहते हैं कि साहब आज रोहित ने ये गलत काम कर दिया है, आज शिवांशु ने पढ़ाई नहीं करी है। इसकी जानकारी जिसे मिलती है वरुण को मिलती है। और वरुण नोट डाउन कर लेता है कि अभी नहीं, समय आएगा तब मैं बताऊँगा कि इसके साथ में क्या किया जाना होता है। जब समय आता है, रिजल्ट आता है, हम लोग रोते हैं उस दौरान। तो हमारे एग्जाम में वो सवाल क्यों नहीं आते जो हम लोगों ने नहीं पढ़े? इसलिए नहीं आते जी, वरुण को पता लग गया था कि आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, और वरुण ने वही सवाल दिए जो आपने कर्म के दौरान पढ़ाई नहीं करे। वरुण देख रहा है कि इन बच्चों के द्वारा ढंग से पढ़ाई की जा रही है, उसके स्काउट्स और स्पाइस रोजाना ले जाके जानकारी दे रहे हैं वरुण को। फिर वरुण के द्वारा वही पेपर दिया जाता है आपको जो पेपर आपको आ रहा होता है, क्योंकि वरुण चाहता है कि इसकी मेहनत बेकार ना जाए। फिर जैसे ही हम लोग पेपर में पहुंचे, अरे ये तो वही पेपर है जो मैंने पढ़ा था। वो पेपर भेजा जिसने है, वरुण ने भेजा है, क्योंकि आपके प्रत्येक कर्म का हिसाब वरुण के पास में है और वो वरुण वही पेपर भेजता है जो कि आपने पढ़ाई करी है। पढ़ाई का मतलब जितना भी आपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जितनी भी बातें थी सब पढ़ ली, यार इसने एकदम सिलेबस के अनुसार पढ़ा, इसको यही पेपर देता हूं ताकि इसका विश्वास बना रहे, नहीं तो व्यक्ति का मेहनत से विश्वास खत्म हो जाएगा। व्यक्ति वही फेल होता है जिसने कोई ना कोई गड़बड़ कर दी हो, जिसमें व्यक्ति को बहुत सारा नॉलेज होता है, बहुत सारी चीजें आ रही होती है, लास्ट में स्लाइटली एक डेढ़ महीने की वो दिक्कत कर देता है। और एक दो महीने का हिसाब किसके पास पहुंचा? वरुण के पास। उसको लग रहा था मेरे को कोई नहीं देख रहा, लेकिन उसको कौन देख रहे थे? वरुण के स्काउट्स और स्पाइस। फिर उन्होंने तीन चार क्वेश्चन ऐसे डाल दिए जो उस व्यक्ति को लगता था ये तो मेरे को आते ही है और इनमें क्या पढ़ना है। और वो वरुण ने फिर वैसा पेपर भेजा, वैसा पेपर भेजा तो यानी आपके कर्मों का उसने फल दिया आपको। समझ में आ गया? तो हम लोग पास क्यों नहीं होते? क्योंकि हम लोग पढ़ रहे नहीं, कर्म नहीं कर रहे होते। और वरुण किसी को माफ नहीं करता। वरुण के सामने सभी क्या है? बराबर है। कर्म करेगा उसको फल देने की जिम्मेदारी वरुण की है। इसलिए गीता के अंदर और वेदों के अंदर कर्म की बातें की गई है, ऋत की बात की गई है कि आपका प्रत्येक कर्म कभी भी खाली नहीं जाएगा। अगर आपने बुरा कर्म किया है तो बुरे कर्म का भी बुरा नतीजा मिलेगा, अच्छा कर्म किया है तो नतीजा हर हाल में मिलेगा, आज नहीं तो कल मिलेगा, कल नहीं तो परसों मिलेगा, परसों नहीं तो अगले जन्म में मिलेगा, लेकिन मिलेगा जरूर। आज अगर हम लोग बुरे कर्मों को भोग रहे हैं, मतलब पिछले जन्म में हम लोगों ने कोई ना कोई बुरा काम किया था। इसीलिए ऋत बोलती है, पुनर्जन्म के सिद्धांत में विश्वास करती है ऋत, कि हर जन्म में व्यक्ति के द्वारा नैतिक कर्म किए जाने जरूरी होते हैं। अदरवाइज जो वरुण है सबके नोट डाउन कर रहा है। नोट डाउन करने के अनुसार वो गिफ्ट हैम्पर भेजता रहता है कि आपके इस बार जो गिफ्ट वाउचर है उसमें ये निकला है, इस बार खाली निकल गया, इस बार आपके आईफोन तेरह निकला है। अमेज़न के दस हजार प्राइजेस के अंदर आप पांच ग्रुपों में, एक्टिव ग्रुपों में और बीस लोगों को इसे सेंड कीजिए। ऐसा कॉन्सेप्ट चल रहा है। और कुछ कुछ व्यक्तियों के पास में आईफोन तेरह भी निकल जाता है तो तीन चार ग्रुपों में सेंड करते हैं, फिर वापस डिलीट मार देते हैं कि नहीं नहीं ये फ्रॉड हो सकता है, कहीं हमारे अकाउंट में थोड़े बहुत जो भी है वो भी गायब हो जाएंगे, ऐसा भी रहता है। ये भी कॉन्सेप्ट किसका है?
ऋत का कॉन्सेप्ट है। कोई कंफ्यूजन इसके अंदर? ठीक है। ऋत क्या है? एक प्रकार के जैसी करनी वैसी भरनी वाला कॉन्सेप्ट है। ठीक है, अगर आपके द्वारा अच्छे कर्म किए जाएंगे, व्यवस्थित कर्म किए जाएंगे, नियमित कर्म किए जाएंगे, संरक्षित कर्म किए जाएंगे, सुरक्षित कर्म किए जाएंगे, उपयुक्त और उचित कर्म किए जाएंगे, अनुशासित कर्म किए जाएंगे, तो आपको फल भी उसी प्रकार का संतुलित, उचित, नियमित, उपयुक्त, अनुशासित फल मिलेगा। आप सोम के भागी होंगे। सोम मतलब किंग ऑफ प्लांट्स। सोम देता है मधु, ऑल स्वीट्स। तो उसी व्यक्ति के जीवन में ऑल स्वीट्स, सारे प्रकार के मधु आते हैं जिस व्यक्ति के द्वारा बेहतर कर्म किए जाते हैं। हम लोग बोलते हैं कि मेरे जीवन में कोई रस ही नहीं है, मुझे जीवन जीने में मजा आ ही नहीं रहा है। आपको जीवन जीने में इसलिए मजा नहीं आ रहा क्योंकि आपके द्वारा उस निश्चित ऑर्डर को फॉलो नहीं किया जा रहा। अगर आपके द्वारा उस निश्चित ऑर्डर को फॉलो किया जाए तो आपके जीवन के अंदर रस ही रस है, क्योंकि वरुण देख रहा है और वरुण के पास में संकेत पहुंचाने के लिए स्काउट और स्पाइज हैं, और साथ में उनको यज्ञ के द्वारा, यज्ञ मतलब हम लोग जो भी काम करते हैं उस काम के द्वारा वरुण के पास में सूचनाएं पहुंचती है। काम को पाने वाली यानी हमारे जो सेक्रीफाइस है, त्याग है कि मेरे द्वारा एक निश्चित ऑर्डर फॉलो किया जाए, उस त्याग को देखने वाली है अग्नि। अग्नि फिर हमारा संकेत किस तक पहुंचाती है? देवताओं तक पहुंचाती है। फिर देवता ये देखते हैं कि इसके द्वारा यज्ञ किया जा रहा है, मतलब सेक्रीफाइस त्याग किया जा रहा है, पढ़ाई की जा रही है, निश्चित ऑर्डर को फॉलो किया जा रहा है, नियमित ये काम करता है, अनुशासित है, उचित कर्म करता है, सत्य कर्म करता है, व्यवस्थित लॉ एंड ऑर्डर के अनुसार काम कर रहा है, चल रहा है। तो उस व्यक्ति के जीवन में मधु देने की जिम्मेदारी किसकी? सोम की। सोम, वरुण सोम को कहता है। सोम फिर आपके जीवन में मधु ही मधु लेके आता है, ठीक है ना। मधु का लोंगोफेलिया भी आपके जीवन में आ सकती है, ठीक है। तो व्यक्ति को क्या मिलता है उसके बाद में? खुशी। क्योंकि ये स्वीटनेस जीवन में क्यों नहीं आ पाती हमारे जीवन में? इसलिए स्वीटनेस या हमारे जीवन में रस इसलिए नहीं आ पाता कि हमारे द्वारा एक निश्चित ऑर्डर फॉलो नहीं किया जा रहा, व्यवस्थित तरीके से काम नहीं किया जा रहा, उचित और उपयुक्त तरीका है वो नहीं अपनाया जा रहा। अगर हम लोग इन उचित, अनुशासित, उपयुक्त तरीकों को, सत्य तरीकों को अपना ले तो हर व्यक्ति के जीवन में रस ही रस है। किसी व्यक्ति को लगता है कि यार मेरे शरीर में जान नहीं है, रस नहीं है, तो एक्सरसाइज करो, बता रखा है उसका ऑर्डर, एक तरीका है, निश्चित तरीका है, नियमित तरीके से रोजाना अपना जो भी ग्राउंड है, जिम है, स्विमिंग पूल है, वहां पे जाओ, एक्सरसाइज करो, ये तो आपकी बॉडी फिट रह जाएगी। मेरे को ज्ञान नहीं है, ज्ञान इसलिए नहीं है कि हमारे निरंतरता नहीं है पढ़ाई की, निरंतरता रहेगी तो सारे फैक्ट्स मालूम हो जाएंगे, फैक्ट्स मालूम हो जाएंगे तो उनका एनालिसिस करोगे तो ज्ञान आ जाएगा। मेरे जीवन में पैसा नहीं है, पैसा आप कमा नहीं रहे, पर्टिकुलर एक तरीका होता है, नौकरी पाओ पैसा कमा लो, बिजनेस करो पैसा कमा लो, एक तरीका होता है, उस तरीके को फॉलो करोगे तो आपको हर हाल में पैसा आएगा ही। तरीका फॉलो नहीं कर रहे फिर बोल रहे हो मेरे जीवन में पैसा नहीं है, मतलब आपके द्वारा रीत फॉलो नहीं की जा रही, रीत फॉलो नहीं की जा रही है। और जो रीत चली आए, रघुकुल रीत सदा चली आए, जान जाए पर प्राण जाए पर वचन न जाए। ठीक है, तो ये जो रीत है हमारे द्वारा, ये रीत फॉलो नहीं की जा रही है। रीत फॉलो करेंगे हर हाल के अंदर, वचन फॉलो किया जाएगा, मेरा वचन ही मेरा शासन है, उस पे बात पे विश्वास इसलिए है क्योंकि उनके द्वारा एक रीत फॉलो की जाती है कि मैंने जो बोल दिया हर हाल में वो मेरे वचनों में भी है, मेरे मन में भी है, और वही मेरे कर्मों के अंदर भी दिखाई देगा। That is रीत। वही क्या है? रीत है। तो आपको सुख कब मिलेगा? जब रीत फॉलो करोगे। रीत फॉलो करोगे तो आपको हर वह चीज मिल जाएगी जो इच्छाएं करते हैं हम लोग। इंद्रियां हमारे को इसलिए दी गई है कि वो कुछ चीजों का भोग करे। भोग तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आपके द्वारा रीत को फॉलो किया जाएगा। अनुशासित होकर काम करने से, उचित उपयुक्त कर्म करने से, संचालित तरीके से हम लोग काम करेंगे, सुरक्षित तरीके से काम करेंगे और संयमित तरीके से काम करेंगे तो आपकी इंद्रियों को भी भोग मिलता है। अदरवाइज हम लोगों के द्वारा एक बेकार जीवन जी के जाया जाता है, जो कि जानवरों से कुछ अधिक नहीं है। बराबर जानवरों के अलावा हम लोग असंतुष्ट जीवन जी के ही चले जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि हम लोग इरेगुलर हैं। इरेगुलर किसकी देन है? कलयुग की देन है। हम लोगों को अगर सत की तरफ जाना है, सतयुग की तरफ जाना है, जहां पे चारों ओर वैभव है, चारों ओर खुशहाली है, फ्लरिशमेंट है, प्रोस्पेरिटी है, तो उसी तरफ अगर हमारे को जाना है तो हमारे को सत फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि अंत में सब कुछ ही सत्य है। सत्य के अलावा कुछ नहीं है। सत्य ही शिव है, सत्य ही सुंदर है, सत्य ही शिवम है, और राम नाम सत्य है। सत्य के अलावा कुछ भी नहीं है। और जो सत्य है वही रीत है। जीवन की रीत चली आई, आना है फिर जाना है, वही तो राम नाम सत्य है। क्योंकि जो आया है वो जाएगा हर हाल में। That is रीत। यह क्या है? रीत होती है। ठीक है। और जो रीत का जन्म होता है, जन्म होता है तपस से। किससे जन्म होगा रीत का? तपस। तपस का मतलब होता है तपना, तपस्या से, त्याग से। जो व्यक्ति त्याग करता है, तपस्या करता है, खुद को तपाता है, उसके अंदर रित का भाव जागता है। जो रेगुलरिटी के अंदर जोर आता है। हर व्यक्ति चाहता है मैं रेगुलर रहूं। हर व्यक्ति के द्वारा चाहा जाता है कि मैं उपयुक्त कर्म करूं, उचित कर्म करूं, सत्य बोलूं, मैं व्यवस्थित जीवन जीऊं, अनुशासित जीवन जीऊं। लेकिन ये सब करने के अंदर व्यक्ति को जोर आता है। जोर आने का मतलब वो तपता है, तपाना पड़ता है व्यक्ति को। जब व्यक्ति तपाता है तब वह अनुशासित बन पाता है, तब वो सत्य बोल पाता है। सत्य बोलना आसान काम नहीं है। सत्य बोलने के अंदर जोर है, झूठ बोलने में कोई जोर नहीं आता है।
ठीक है, अभी मेरे द्वारा कह दिया जाए 2010 की जो ias परीक्षा थी उसका टॉपर में ही था, तो इसमें क्या जोर है मेरे को, ठीक है। लेकिन ias का टॉपर बनने के अंदर मुझे तपना पड़ेगा, बहुत सारे हजार दिन तक लगातार मैं पढ़ाई करूँगा 10-10 घंटे, तब मैं ias बनूँगा। तो तपाना पड़ता है, अनुशासित रहने के लिए तपाना पड़ता है। हम लोग अनुशासित क्यों नहीं है? क्यों तपते नहीं है कि मैं कुर्सी से नहीं उठेगा किसी भी हाल के अंदर जब तक मेरा चैप्टर कंप्लीट नहीं हो जाता। आज के जितने भी मुझे वीडियो अपलोड करने थे वो नहीं होंगे तब तक मैं उठेगा नहीं, तब तक मैं सोएगा नहीं, खाएगा नहीं, पानी भी नहीं पीऊँगा। तब तपना होता है, ये तपस्या लेके आती है, ठीक है। मेरे द्वारा आज 3 घंटे एक्सरसाइज करनी है तो मैं हर हाल में एक्सरसाइज करूँगा ही, जब तक मैं सिक्स पैक ऐप नहीं बना लूँ तब तक मैं कभी भी छुट्टी नहीं लूँगा। जब तक मेरे भूखे 16 इंच के नहीं हो जाते तब तक मैं छुट्टी नहीं लूँगा। मेरी स्ट्रेचिंग नहीं आ जाए बॉडी कंप्लीट, ठीक है ना, हैंड स्टैंड नहीं कर पाऊं मैं, तब तक मैं छुट्टी नहीं लूँगा, तब आती हैंड स्टैंड, ठीक है। 9.58 सेकंड के अंदर 100 मीटर तब तक नहीं दौड़ लूँ, तपाना पड़ता है, पसीना आता है तपने से। जब आपके माइटोकॉन्ड्रिया के एफ वन पार्टिकल्स के अंदर हीट जनरेट होती है तब हमारे यहाँ पे क्या निकलता है, पानी निकलता है, पसीना आता है, वो तपने से आता है, भट्टी में जलना पड़ता है, और जो जलता है उसे ही सोम का भोग मिलता है, जो मधु है और उसके जीवन में स्वीट ही स्वीटनेस आती है। तो हम लोग बड़े लोगों को देख तो लेते हैं कि यार इसका क्या जीवन है, क्या जीवन है शाहरुख खान का, क्या जीवन है रणवीर सिंह का, विकी कौशल का, टॉम क्रूज का, ऐश्वर्या राय बच्चन का, प्रियंका चोपड़ा का। तपाया भी तो है उन्होंने, तपाना पड़ता है। तो तप करोगे, व्यवस्थित रहोगे, नियमित रहोगे, उचित कर्म करोगे, उपयुक्त कर्म करोगे, संचालित तरीके से सुरक्षित कर्म करोगे, तो आप तपोगे, तपोगे तो किसकी तरफ बढ़ोगे, ऋत की तरफ बढ़ोगे। हर तपन आपको ऋत की तरफ लेके जा रही है। और जहाँ पे तपस नहीं है, जहाँ पे आपको लग रहा है कि मैं अब मेरे जीवन में कोई दुख नहीं है, मतलब भाई साहब आप गलत रास्ते पे जा रहे हो। आपके जीवन में दुख है, आपको तपना पड़ रहा है, मेहनत करनी पड़ रही है, लगातार आप मेंटली और फिजिकली रूप से एक्टिव हो और आपके द्वारा स्टेबल तरीके से काम किए जा रहे हैं, मतलब आप सही रास्ते पे हो। आपके जीवन में ये पता नहीं लगना चाहिए कि कब सुबह हुई थी और कब रात हो गई। इस ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए वरुण देवता है जो कि कॉस्मोस ऑर्डर को मेंटेन करते हैं, तब हम लोग सही रास्ते पे हैं। अदरवाइज हम लोग कौन से रास्ते पे, गलत रास्ते पर होते हैं। ऋत एक बल है जो कि व्यवस्था लेके आता है, फोर्स है। ऋत जबरदस्ती मेंटेन कराता है। अगर आप लोग मेंटेन नहीं करोगे तो ऋत आपसे जबरदस्ती चीजें मेंटेन करवाएगा। जैसे मानव ने अपनी जनसंख्या को नियंत्रित नहीं किया तो ऋत क्या है, एक ब्रह्मांडीय व्यवस्था है। It is a cosmic order and which has a duty to maintain the order in the cosmos और ऑन the earth. उसकी जिम्मेदारी है यहाँ पे व्यवस्था बनाए रखने की। तो ऋत के द्वारा परले लाए जाते हैं, जंगलों में आग लगाई जाती है, ग्लोबल वार्मिंग किया जाता है, क्लाइमेट चेंज किया जाता है, सुनामी लाई जाती है, भूकंप लाए जाते हैं, ज्वालामुखी फोड़े जाते हैं, कोरोना लाया जाता है, मंकी फॉक्स लाया जाता है, चेचक जैसी बीमारी लाई जाती है, अलग अलग प्रकार की बीमारियां यहाँ पे आती हैं और मानव की संख्या को कम करने का वो प्रयास करती है ताकि एक ऑर्डर बैलेंस रहे, मेंटेन बना के रखना है कि तो मानव खुद ही मान जाए या इनफर्टिलिटी जनरेट कर देगी। ये इस मानव के द्वारा बहुत सारे बच्चे पैदा किए जा रहे हैं, ये वैसे तो मानेगा नहीं, एक काम करो इसको नेचुरली तरीके से इनफर्टाइल कर दो, इसे नपुंसक बना दिया जाए। जब इसके द्वारा बच्चे ही पैदा नहीं होंगे तो ये इस डिसऑर्डर किस प्रकार से फैलाएगा इस धरती पर। तो जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव आया है नया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसके अंदर टोटल फर्टिलिटी टीएफआर है 1.8, यानी कि एक जोड़े के द्वारा, एक पति पत्नी या माता पिता के द्वारा जो एवरेज बच्चे हैं 2.1 होने चाहिए रिप्लेसमेंट लेवल के लिए, वो बच्चे ही पैदा नहीं हो पा रहे, 1.8 बच्चे ही पैदा किए जा रहे हैं। जब तक सब कुछ मेंटेन था, जब तक हमारी आबादी मेंटेन थी, तब किसी प्रकार का कोई आईवीएफ सेंटर नहीं था, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर नहीं था, ना ही कोई बाबा जोखिमी थे, ठीक है, ना ही कोई नपुंसकता का इलाज करने वाले बाबा जी थे। जब से व्यक्ति ने अपनी जनसंख्या को कंट्रोल करना छोड़ा, उस जमाने से ये सारे के सारे हर गली में तीन आईवीएफ सेंटर दिख जाएंगे। हर व्यक्ति को केरला जाना पड़ रहा है, हर व्यक्ति के इनवर्टर फर्टिलाइजेशन के साथ में ही बच्चे हो रहे हैं। फेलोपियन ट्यूब का ऑपरेशन कराना जरूरी हो गया है, एक्टिवेशन जरूरी हो चुके हैं। कारण क्या है? प्रकृति ये रीत मेंटेन कर रही है कि बच्चा तू मेंटेन नहीं करेगा लेकिन मैं तुझे मेंटेन कर दूंगी। आबादी बढ़ाओगे तो कोरोना आएगा, कोरोना को रोक लोगे तो कोई मोरोना आएगा, कोरोना आएगा, लेकिन कुछ ना कुछ तो आएगा जो हमें मेंटेन कर देगा सबको। या परले आएगा, परले विनाश कर देगा यहाँ पे, या मशीनें हमारे द्वारा ही खुद का विनाश का बीज वो दिया जाएगा, वो रीत ही करवाएगी हमसे कि एक दिन तुम्हारे को यहाँ से मशीनें भगा देगी और धरती पे मशीनों का राज होगा। फिर हम लोग चांद और मंगल पे नीचे बैठ के देखेंगे, एक दिन मेरा गांव वो था, देख बेटा वो दिख रही है उधर धरती नीली नीली सी, हाँ पापा दिख रही है, वो एक दिन हमारा गांव था, तेरे दादोसा का जन्म वहीं पे हुआ था, मैं भी वहीं पे जन्मा था। लेकिन आजकल वहां पर मशीनों का राज है, क्योंकि हम लोगों ने रित फॉलो नहीं की, हम लोगों ने सत्य को फॉलो नहीं किया, जो cosmic order था, ब्रह्मांडीय व्यवस्था थी, उसको बिगाड़ा। इसलिए आज हमारे को हमारा नीला ग्रह जो हमारे को सबसे प्यारा था वो छोड़ के जाना पड़ा। ये रित के कारण होता है, ठीक है। ऋत एक स्वतंत्रता है, सृजनता है, वैभवता है, संपन्नता है। जो ऋत को फॉलो करता है वो व्यक्ति स्वतंत्र होता है। अगर मेरे द्वारा ऑर्डर फॉलो किया जाए, व्यवस्थित तरीके से काम किया जाए, उचित कर्म करूं, उपयुक्त कर्म करूं, संयमित तरीके से जीवन जीऊं, तो उस दौरान मुझे कंप्लीट स्वतंत्रता रहेगी, मुझे कोई रोकने वाला नहीं रहेगा, क्योंकि मैं कुछ गलत तो कर ही नहीं रहा। लो एंड जब ऑर्डर को हम लोग फॉलो करते हैं, क्या हाईवे पे आपको जिसके द्वारा रोका जाता है?
नहीं रोका जाता। आपकी गाड़ी स्पीड के अंदर नहीं है, एक बैलेंस स्पीड में जी अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप चलोगे तो आपके सामने कोई इंटरसेप्टर वाला आके रोकता नहीं है, आपकी गाड़ी गुजर जाती है और वहीं पे आप लोगों के द्वारा 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाते हो तो सामने इंटरसेप्टर खड़ी हो जाती है और चालान बना दिया जाता है। तो उसी स्वतंत्रता के साथ आनंद हो जाता है। लेकिन हम लोग ऑर्डर से चल रहे हैं तो हमारी स्वतंत्रता के साथ में कोई आनंद नहीं है। हेलमेट पहन के जाओ, सीट बेल्ट लगा के जाओ, कोई नहीं रोकेगा। लड़ाई मत करो, कोई पुलिस नहीं आएगी रोकने के लिए, कोई व्यवधान नहीं आएगा। तो जो सही तरीके से चलता है उस व्यक्ति के जीवन में कभी कोई बाधा रुकावट नहीं आती, वो स्वतंत्र जीता है। और जो स्वतंत्र जीता है वही सृजनकारी हो सकता है। जो स्वतंत्र ही नहीं है वो कभी सर्जन करता हो ही नहीं सकता, क्योंकि सर्जन का जन्म होता है, क्रिएटिविटी का जन्म होता है स्वतंत्रता से। स्वतंत्र है तब आपका दिमाग चलता है, हाथ पैर चलते हैं, आपका सपोर्ट किया जाता है। स्वतंत्र नहीं हो तो आप किसी प्रकार की सर्जनता का उपयोग नहीं कर सकते। आपके जीवन में वैभव कब आएगा? जब आप स्वतंत्र होंगे, सृजनशील होंगे, तो आपके जीवन में वैभव आएगा, संपन्नता आएगी। कौन लेगा संपन्नता? ऋत लेके आती है। कौन लाती है? ऋत लेके आती है। तो ऋत एक ऑर्डर है जो जीवन में स्वतंत्रता, संपन्नता, वैभवता और वैभवता और संपन्नता लेके आती है। क्योंकि प्रकृति का जो संचालन है वो कौन करती है? ऋत करती है। प्रकृति का संचालन कौन करेगा? प्रकृति का संचालन। और जो हमारा वैभव होता है वो प्रकृति से ही मिलता है। वैभव का मतलब क्या होता है? बेहतरीन घर होना, बेहतरीन आपके फर्श होना, ठीक है। वैभव का मतलब होता है आपके पास में चीजें होना, जो प्रकृति से बनी हुई चीजें। आपके जो गेट हैं वो चंदन के बने हुए हैं, लाल चंदन के। डायरेक्ट इलीगल तरीके से पुष्पा से नहीं मंगवाए, हम लोगों ने लीगल तरीके से मंगवा रखे हैं। सागवान के आपके और लकड़ी का सामान बन रखा है। बढ़िया आपके संगमरमर का फर्श है, संगमरमर की दीवारें हैं, बेहतरीन जो रत्न है उनके द्वारा आपके अलग अलग टाइप की अरेबिस की टेक्निक्स बनाई गई है, या यहाँ पे मोराल प्रिंटिंग की गई है, फ्रिस्को प्रिंटिंग की गई है। तो ये सब मिले कहाँ से? अलग अलग प्रकार के जो रंग हैं, कलर हैं, बेहतरीन पत्थरों से आपका घर बना हुआ है, लकड़ी बेहतरीन उपयोग में ली है, बेहतरीन कालीन मलमल का उपयोग किया है, सूती वस्त्र आप लोग पहनते हो या रेशम के वस्त्र पहनते हो, तो ये कपड़े आए कहाँ से? प्रकृति ने हमें दिया है। आपका जो जीवन साथी है, आपके जो घर वाले हैं, वो भी आपको किसने दिए हैं? प्रकृति ने दिए हैं। तो इन सबके साथ में रहना किस कारण पॉसिबल हो पाता है? जब हम लोग ऋत को फॉलो करते हैं। ऋत को फॉलो नहीं करते तो हम लोग दरिद्र अवस्था के अंदर जीते हैं। फिर हम लोग ऋत के देवता से बार बार वरुण से क्या गुआ लगाते हैं, हे वरुण मुझे माफ कर दो, हे वरुण मुझे माफ कर दो, मुझे मिट्टी के घर में मत रहने दो, मुझे मिट्टी के घर से बाहर निकालो। ये सब बातें ऋग्वेद के अंदर कही गई है, मेरे द्वारा नहीं मैं एक इसका माध्यम हूँ, ठीक है ना। ऋग्वेद में सब बातें कह रही है, ये जितनी भी बातें हैं पूरा ऋग्वेद से संबंधित अब ऋत को पढ़ते हैं कंप्लीट, जितने भी 450 बार ये जो वर्ड आया है तब ये सारी बातें निकल के आती है। टाइम तो थोड़ा सा लगता है पढ़ने के अंदर, पर कॉन्सेप्ट हमारा तभी क्लियर होता है। उसके बाद में क्या है, जो ऋत है व्यक्ति को ऋषि के मार्ग पे लेके जाता है। ऋत किस मार्ग पे लेके जाता है? ऋषि के मार्ग पे लेके जाता है। री बराबर टू मूव ऑन और री बराबर टू मूव ऑन, राइज, आगे बढ़ना, ठीक है ना, फॉलो करना, व्यवस्था के अंदर खुद को मर्ज कर देना। दोनों का शब्द कहां से ओरिजिन हुआ? ऋषि से हुआ। तो ऋषि बराबर ऋत, ऋत बराबर ऋषि। ऋषि होता है कंप्लीट मैन। जो कंप्लीट मैन होता है वही ऋषि होता है, जो व्यवस्था के अनुसार चलता है, प्राकृतिक व्यवस्था, ब्रह्मांडीय व्यवस्था के अनुसार चलता है, वो ऋषि है। और जो ऋषि वाले गुण विकसित कर ले वही कौन है? ऋत को मानने वाला। ऋक एक प्रकार का क्या होता है? यज्ञ होता है। ऋत क्या है? एक प्रकार का यज्ञ होता है, जिसके अंदर खुद व्यक्ति को तपना पड़ता है, क्योंकि यज्ञ से ही तपन आता है, अग्नि आती है, और तपस से ही किसका जन्म होता है? ऋत का जन्म होता है। और ऋत के अंदर जब हम लोग जितना अपने आप को झोंकते हैं उतना ही हमारे बारे में जो जानकारी है वो जो यज्ञ का देवता है अग्नि, अग्नि देवता फिर अन्य देवताओं को बताती है कि इसके द्वारा इतना बड़ा यज्ञ किया जा रहा है, तो इस व्यक्ति को वही चीजें मिलनी चाहिए जिसका ये हकदार है। हमारे द्वारा सांस लेना एक प्रकार का यज्ञ है, तो हम लोग बेहतरीन तरीके से सांस लेते हैं कि हमारी जो टाइडल कैपेसिटी है उसको मेंटेन रखते हैं। पूरा सांस आ रहा है, पूरा सांस जा रहा है, मतलब हमारी एल्वियोलाई बेहतर तरीके से काम कर रही है, हमारे लंग्स, ब्रोंकाई सब बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं। तो हमारे को सांस लेने से कभी दिक्कत आएगी? कितना ही दौड़ लगा ले हमारे दिक्कत आएगी? तो क्या हम लोग कभी दुखी होंगे? नहीं होंगे। 10 किलोमीटर दौड़ के आ गए हम लोगों के सांस नहीं भरी तो क्या फील होता है? खुशी महसूस होती है। और 10 मीटर दौड़े हम लोगों की हालत खराब हो, हे भगवान बचाओ, हे भगवान बचाओ, ये हालात हो जाती है। मतलब हम लोग उस दौरान दुखी हैं। तो ये क्या है? सांस लेना यज्ञ है। तो अपनी सांसों पे जितना व्यक्ति काम करता है उतना ही बेहतर तरीके से वो जीवन जी सकता है, ठीक है ना। देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है, और शाम के अंदर सामने आ गया बाजवे कातिल, जिसकी तगड़ी बॉडी बिल्ड तगड़ी है। बोल तो दिया हम लोगों ने, आपके मन में डर था, कर्मों में डर है, और आपकी बॉडी क्या है, खराब अवस्था के अंदर है। आपको ही पता है कि ये अपना हाथ मरोड़ के कितना भयंकर मरोड़ेगा तो हम लोग हालत खराब हो जाएगी हमारी, ठीक है ना। फिर भी हम लोगों ने बोल दिया, मतलब हम लोगों ने अपने मन, वचन और कर्म के अंदर एक रूपता नहीं रखी, सत्यता नहीं रखी। ऐसा डायलॉग तो मार दिया, आके उसने हमारी पिटाई कर दी। क्यों पिटाई कर पाया अगला व्यक्ति? क्योंकि हमारे शरीर में ताकत नहीं थी, हम लोगों ने वो यज्ञ नहीं किया, अग्नि को जनरेट नहीं किया। लेकिन हम ही अगर यही दौड़ लगाते ग्राउंड के अंदर, मार्शल आर्ट सीखते, जूडो कराटे सीखते, बॉक्सिंग सीखते, ठीक है ना, आर आर की तरह जैसे कि डायरेक्ट पूरा का पूरा पंच वे ही फोड़ देते हैं, बढ़िया स्विमिंग करते हैं, हॉर्स राइडिंग करते हैं। क्या हमें तोड़ सकता था वो व्यक्ति? वो आता उससे पहले हम लोग उसके तोड़ देते। ठीक है, वो यज्ञ से जन्म आती है वैभवता। पैसों की कमी कब आती है? जब हम लोग यज्ञ नहीं करते। यानी कि हमारे जीवन में वैभव की कमी है, संपन्नता की कमी है, ज्ञान की कमी है, खुशी की कमी है। सब कमियां इसलिए है कि क्योंकि हमारे द्वारा यज्ञ नहीं किए जा रहे। यज्ञ का मतलब होता है अग्नि का जन्म होना, और जहां जहां पे अग्नि का जन्म होता है वो प्रत्येक यज्ञ है। सांस लेने के दौरान अग्नि का जन्म होगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। डाइजेशन बेहतर होना मतलब अग्नि का जन्म होगा। हृदय के अंदर अग्नि जन्म लेती है, करंट आता है, इलेक्ट्रोलाइट्स काम करते हैं यहाँ पे। बाहर से इलेक्ट्रोलाइट्स लेने की जरूरत नहीं है जी। रेड बुल पी लूंगा और मेरे में इलेक्ट्रोलाइट जागृत हो गए। रेड बुल से इलेक्ट्रोलाइट जागरूक नहीं होते, खुद को ही बुल बनना पड़ता है, ठीक है ना। हम लोग दूसरे बुल के जो पावर है उसके आधार पे हम लोग सोच लेते हैं कि मेरे में पावर आ जाएगी, खुद में जनरेट करनी पड़ती है पावर। समझ में आ गया? ज्यादा से ज्यादा हम लोग पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं, तो तप ही तो रहे हैं। पसीना आना मतलब क्या है? तपना। ये पसीना दिखाता है कि इस व्यक्ति ने कितनी मेहनत करी है। जितना ज्यादा तपते हैं उतना ही ज्यादा ग्लो आता है, उतना ही ज्यादा हमारे को रिजल्ट मिलता है। रिजल्ट मिलता है तो सर्जनता आती है, सर्जनता आती है तो वैभव आता है, वैभव आता है तो संपन्नता आती है, और जब सब चीजें मिलती है तो जीवन के अंदर खुशी आती है। क्योंकि हम लोगों के द्वारा क्या फॉलो किया जा रहा है? ऑर्डर फॉलो किया जा रहा है। बहुत सारे जैसे अधिकारी होते हैं वो बोलते हैं साहब मेरा ट्रांसफर नहीं हो रहा, ट्रांसफर नहीं हो रहा। वो एक व्यक्ति के पास में जाते हैं नेताजी को, एम एल साहब मेरा ट्रांसफर कराना है, बोल दिया नेताजी को, नेताजी ने भी बोल दिया जी, नेताजी के पास सभी जाते हैं, एमएलए साहब के साथ जाके आगे फोटो खिंचवा लिए, टुडे विथ एमएलए साहब, गुड डेज। नेताजी ने बोल दिया हो जाएगा ट्रांसफर। अब आप चले गए नेताजी के पास, दूसरा आ गया ट्रांसफर नेताजी, हो जाएगा ट्रांसफर। तीसरा व्यक्ति आया, उसने कहा साहब डिजायर लिखो, जो भी संबंधित अधिकारी है उसको फ़ोन करो और मेरा ये बोलो जी मैं इस रेफरेंस से मिलने आऊँगा, आप ये फॉलो करवाए जाए। वहाँ पे बाकायदा आपका रिकमेंडेशन होए, आप जाओ वहाँ पे उस अधिकारी के पास में, रेफरेंस लिखो, मिलने का समय मांगो, प्रॉपर एप्लीकेशन हो, आपने एप्लीकेशन दिखाया, वहाँ पे नोट शीट दर्ज कराया और फाइल के अंदर वो मूव ऑन करे, उसने भी नोटिंग कर दी उसके अंदर कि मूव फॉरवर्ड अर्जेंट मैटर, तब आपका ट्रांसफर होने के चांसेस होते हैं। अदरवाइज हर कोई नेता से नाराज है, नेता भूल जाता है, इतने लोग आते हैं, हर कोई ट्रांसफर कराने आ रहे हैं, आपके द्वारा पर्टिकुलर प्रक्रिया फॉलो नहीं की गई और प्रक्रिया फॉलो नहीं की गई, हम लोग बोल देते हैं कि हमारे तो क्या होना चाहिए, ट्रांसफर होना चाहिए, तब नहीं हो पाते क्योंकि भूल दिए जाते हैं। मैं पास नहीं हुआ, मैं तो अब जैसे कि आज से झुंझार दादोसा जी पूजा नहीं करूंगा, बजरंग बली की पूजा नहीं करूंगा, ये कभी साथ नहीं देते मेरा, सती माता करनी माता साथ नहीं देते। ये साथ इसलिए नहीं देते कि भाई साहब इन्होंने कहा था कि आप ऑर्डर मेंटेन करो, बल बुद्धि विद्या देवी मोहे हरू क्लेश विकार। तो भगवान आपको सीधा रिजल्ट नहीं देने की बात करता, वो बोलता ऑर्डर फॉलो करो। तो हमारे को भी कभी भी देवताओं से कुछ मांगना होता है तो यही मांगना चाहिए कि साहब मेरे को बस ऋत का ज्ञान करवा दो, कि मेरे को जो उचित तरीका है, उपयुक्त तरीका है, जो अनुशासित तरीका है, जो नियमित तरीका है, निरंतर तरीका है, जो कन्फर्मिटी लेके आए, कंटिन्यूटी लेके आए, स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, फ्रीडम लेके आए, वो तरीका बता दो भगवान, उसमें गड़बड़ मत आने देना, रिजल्ट तो अपने आप ही मिल जाएगा, क्योंकि इस तरीके पे, इस मार्ग पे चलूंगा तब मुझे हर हाल में रिजल्ट मिलना ही है, बस उसमें दिक्कत मत आने देना, उतना ज्यादा मेरा जो will power है उसको मेंटेन रखना, तब ईश्वर हमारी मदद करता है। हमारा जो इष्ट देव होता है, तब हमारे को कभी भी ईश्वर से शिकायत नहीं होती, हम लोग थैंकफुल होते हैं उसके प्रति, बकायदा जाके स्वामिनी करते हैं, करनी तो थी स्वामण की, लेकिन कर दी हम लोगों ने पांच क्विंटल की, क्योंकि ज्यादा खुश हो जाते हैं हम लोग। ठीक है, पेड़े चढ़ाने थे ग्यारह रुपए के बोले थे और चढ़ा दिए ग्यारह सौ के। आया समझ में? ये कब होता है? जब हम लोग एक तरीका ऑर्डर फॉलो करते हैं। तो यानी ये कहने का यही मतलब है, पास कौन होगा? जो सिलेबस के अनुसार पढ़ाई करेगा, जो रेगुलर पढ़ाई करेगा, जो रेगुलर रिवीजन करेगा और जो रेगुलर आंसर राइटिंग करेगा, वही पास होगा। तो यही तो ऋत है, इसके अलावा ऋत नथिंग एल्स, ऋत कुछ भी नहीं है। ये ह्यूमन को ह्यूमन बनाती है। क्या बनाती है? ह्यूमन को ह्यूमन बीइंग बनाती है, ह्यूमन बीइंग बनाती है। हम लोगों का जानवर के रूप में जन्म होता है, दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं, नाक, कान, गला, जितनी भी चीजें एक जानवर में होनी चाहिए वो हमारे अंदर होती है। एक तो हमारा ये जन्म होता है, फिर जब दूसरा जन्म हमारा तब होता है जब हमें ये पता लगता है कि हम लोग किस लिए इस धरती पे आए हैं। Who am आई, मैं कौन हूँ, मेरा यहाँ पे आने का उद्देश्य क्या है, मेरी इस धरती पे भूमिका क्या है, मुझे क्या करना चाहिए, मेरा रोल असाइंड क्या है, मेरे लक्ष्य क्या है, किस प्रकार से मैं इस धरती पे अपनी उपस्थिति दर्ज करा के जाऊं ताकि मुझे आने वाली पीढ़ियां भी जाने और बेहतर लीडर के रूप में मुझे ये जाने। ये जिस दिन हमें पता लग जाता है, जिस दिन हमारे को अपना अस्तित्व पता लग जाता है, उसी दिन हम लोग बीइंग बन जाते हैं, बीइंग ह्यूमन। क्योंकि किसी भी जानवर के पीछे नहीं लगता being, cow being, horse being, कुत्ता बीइंग, एलिफेंट बीइंग, नथिंग। केवल जिसके पीछे लगता है, हमारे पीछे लगता है, क्योंकि हमारी मेधा जागृत है, हमारी इंटेलेक्ट जागृत है। वो इंटेलेक्ट हमारी तब जागृत होती है जब हम लोग कर्म करते हैं, पसीना तपस बहाते हैं, और ये अग्नि देवता के द्वारा हमें रिजल्ट में दी जाती है। अग्नि देवता हमारी मेधा को जागृत करते हैं, और जब हमारी मेधा एक्टिवेट हो जाती है तो हम लोग विवेकशील प्रूडेंट बन जाते हैं, प्रूडेंस हमें डेवलप हो जाती है, हम लोगों में इंट्यूशन का विकास हो जाता है, हमारा कॉमन सेंस डेवलप हो जाता है, और कॉमन सेंस डेवलप होने से ही हम लोग बेहतर नागरिक बन पाते हैं। ये सब कौन कर रहा है? ऋत करवा रहा है। ठीक है, आगे लिखो इसमें।
ऋत का संचालन करता वरुण है, बता दिया था। अब दो चार बातें थोड़ी सी वरुण के बारे में कर ले, क्योंकि ऋत को मेंटेन कौन करेगा? वरुण करेगा। अब क्या हुआ कि जब हम लोगों ने हमारे वेद लिखे, उन वेदों के अंदर सबसे मेन देवता तो बनाया पुरंदर को, that is Indra, जो गढ़ किलों को जीतने वाला व्यक्ति है वो इंद्र है। अब इंद्र स्वर्ग में नहीं रहता है ऋग्वेद के अनुसार, इंद्र रहता है ट्राइबल्स के साथ में, इंद्र रहता है जंगलों के अंदर, इंद्र रहता है कबीलों के अंदर। क्योंकि गढ़ किले जीतने हैं तो आप कहीं पे स्वर्ग में रह के गढ़ किलों को नहीं जीत सकते, गढ़ किले जीते जाते हैं मैदानों के अंदर। तो जो पार्टियों के राजनेता या जो मुख्य लीडर होते हैं, एसी रूम के अंदर नीतियां बनाते हैं, उनकी पार्टी का अस्तित्व ग्राउंड में खत्म हो जाता है। और जो राजनेता अपनी पार्टियों का अस्तित्व ग्राउंड में खोजते हैं, वो राजनेता एक दिन राज्य शासन में, प्रशासन के अंदर मुख्य भागीदारी निभा देते हैं, सत्ता को प्राप्त करते हैं। दिल्ली के अंदर जब अमित शाह भाषण देने पहुंचे एक बार, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के, उस दौरान केवल पचास जने, सारी की सारी कुर्सियां खाली। उस दौरान अमित शाह वापिस भी आ सकते थे कि यार पचास हजार का एक्सपेक्टेशन किया था और सामने जने हैं पचास, मैं इनको क्या भाषण दूं। लेकिन अमित शाह का वही जोशीला भाषण, पूरा जोर से भाषण दे रहे हैं, जितना जोश पचास हजार को देना था उसे डबल जोश में उन्होंने पचास जनों को भाषण दिया। तो अगली बार उनकी रैली के अंदर बीस हजार आए, तीस हजार आए, अब लाखों लोग आते हैं। और राष्ट्रीय अध्यक्ष छोटा मोटा नेता होता है ना, जो गांव का मंडल मंडल अध्यक्ष होते हैं, ये ग्रामीण अध्यक्ष होते हैं, ब्लॉक अध्यक्ष होते हैं, ये पचास लोग आ जाएं कि नहीं मीटिंग कैंसिल, मीटिंग कैंसिल कर दें तो दोबारा जी कोई आएगा ही नहीं। तो व्यक्ति को विश्वास जगाना पड़ता है हर हाल के अंदर, ठीक है। तो वरुण देवता क्या है? मेनली ऋत के देवता है। तो इंद्र कहाँ पे रहा करते थे? कबीलों के अंदर, मैदानों के अंदर रहा करते थे। मैदानों में सभी लोगों के, सैनिकों के साथ में रहते, तभी सैनिकों के अंदर जोश रहे। जो सैनिकों से अलग रहेगा उनके सैनिकों में कभी भी जोश नहीं होता। वो सैनिक उठाए हुए कुत्ते के समान हो जाते हैं और उठाए हुए कुत्ते कभी भी शिकार नहीं करते। वही शिकार करते हैं जो कि खुद की मन की इच्छा से शिकार करने की जागरूकता आती है ना, कि मेरा मन कर रहा है आज चीर दूंगा, फाड़ दूंगा, काट दूंगा, मार दूंगा। ये तब आता है जब उनके साथ शिकारी कहता है लगा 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 दौड़, ठीक है ना, और शिकारी को उनके साथ में रहना पड़ता है। तो पुरंदर भी जिनके साथ रहा करते थे? सैनिकों के, आर्यंस के साथ रहा करते थे, इसलिए पुरंदर ने पूरी धरती को जीत लिया। अब वरुण क्या है? वरुण थोड़े से सेकंड नंबर के देवता है, ठीक है ना। इंद्र के बाद में जो दूसरा दर्जा है किसी देवता को, वो जिसको है वरुण को दर्जा है। वरुण वैभवशाली देवता है, संपन्न देवता है, जिनके पास में खुद के स्काउट्स हैं, खुद के जासूस हैं, ये स्वर्ग जैसे स्थान में रहते हैं, वैभवता के साथ में रहते हैं, क्योंकि इन्हें संपन्नता देनी है लोगों को, जानकारी रखनी है कि जो मोरल ऑर्डर कौन फॉलो कर रहा है, कौन cosmic order को बिगाड़ रहा है, इसके जानकार कौन है? वरुण देवता है। कई बार वरुण को दोयम दर्जे का भी देवता मान लिया गया। ऋग्वेद में एक जगह, दो जगह बताया गया कि वरुण तो राक्षस कुल से आते हैं। राक्षस का मतलब डेमंस, जो बुरे कर्म करने वाले लोग हैं। क्योंकि बेसिकली क्या होता था, राक्षसों के जो गुरुदेव है वो है शुक्राचार्य। और शुक्राचार्य को क्या है, डिसिप्लिन पसंद है, नियमितता पसंद है, त्याग पसंद है, रेगुलरिटी पसंद है। तो इसीलिए ज्यादातर हम लोगों के द्वारा जो तपस्वी लोग देखे जाते हैं, जिन्होंने भगवान शिव जी, भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा जी सबसे ज्यादा आराधना की है, वो है राक्षस कुल में हिरण्यकश्यपु, रावण। ये सभी लोग कहाँ से आए हैं? राक्षस कुल से। बाली, ये सब राक्षस कुल से आते हैं। भरत, भरत क्या, प्रहलाद, ये सब किससे आएंगे? राक्षस कुल से आएंगे। तो उनको डिसिप्लिन बनाने वाले कौन है? शुक्राचार्य है। तो कई बार वरुण को राक्षस कुल का भी मान लिया जाता है, लेकिन वरुण ने अपनी स्थापना अलग तरीके से करी है। फिर वरुण बन गए ऋत के संचालन करता, गार्जियन ऑफ the ऋत बन गए ये। फिर एक होता है चक्रम, चक्रम ऋतस्य। क्या होता है? चक्रम ऋतस्य, चक्रम ऋतस्य। चक्रम का मतलब होता है पहिया, ऋत का मतलब होता है सत्य। और जो पहिया सत्य का चले, जो ऋत का पहिया है, व्हील ऑफ the ऋत, क्या है ये चक्रम ऋतस्य? व्हील ऑफ the ऋत, ऑफ ऋत। ये ऋत का पहिया है जिसके बारह स्पोक्स हैं। कितने? बारह स्पोक्स हैं। ये बारह स्पोक्स रिप्रेजेंट करते हैं बारह महीनों को, यानी एक निरंतरता को, रेगुलरिटी को ये रिप्रेजेंट करते हैं। चक्रम ऋतस्य को जो चलाने वाला है, जो इसका संचालन करता है, वो है वरुण। यानी इस चक्र को, इस व्हील को चलाता कौन है? इस रथ को कौन चला रहा है? चेरियट ऑफ this wheel, कौन है इसका चेरियटर? वरुण है। वरुण यह देखता है कि हर जो ऋत है वो लगातार आगे बढ़ती जाए, किसी को भी रुकने नहीं दूं। तो जो पहिया होता है, पहिया किसका प्रतीक है? पहिया है चलने का, पहिया है स्पीड का, स्पीड का प्रतीक होता है पहिया, निरंतरता का प्रतीक होता है। पहिया निरंतर चलेगा, ठीक है ना। नदिया चले रे धारा, धारा चले रे नदिया, ठीक है ना। तू ना चलेगा तो रुक जाएगी ना धारा, तुझे चलना ही होगा हर हाल के अंदर। यानी लगातार जो चलने का प्रतीक है वो है पहिया है। और पहिया कभी भी, अगर पहिए में आपने गड़बड़ कर दी तो आपका अलाइनमेंट बिगड़ जाता है, और जब अलाइनमेंट बिगड़ जाता है तो पूरा का पूरा टायर खा दिया जाता है। तो अलाइनमेंट बिगड़ना मतलब क्या है? डिसऑर्डर हो जाना। और सही अलाइनमेंट में गाड़ी रहती है तो हाथ छोड़ दो, जैसा कि आजकल स्कॉर्पियो एक्सयूवी 500 के अंदर आया है, 700, यहाँ 500 तो पुराने जमाने की होगी, 700 के अंदर ऑटोमेटिकली चलती है, टेस्ला ऑटोमेटिकली चलती है। और आपकी अगर गाड़ी का अलाइनमेंट बिगड़ गया है तो गाड़ी किधर जाती है? हाथ छोड़ते ही नाली के अंदर या डिसऑर्डर हो जाती है। तो हमें अलाइनमेंट करवाते हैं हम लोग गाड़ी का। तो बेसिकली जीवन का जो अलाइनमेंट है वो क्या है? रित है। गाड़ी का तो हम लोगों ने अलाइनमेंट करवा लिया, जीवन का अलाइनमेंट नहीं करवाया हम लोगों ने। यानी जीवन की जो रित है उसको हम लोगों के द्वारा फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो दुख जितने भी आ रहे हैं, आपके जीवन का टायर क्यों घस गया है? क्योंकि उसका अलाइनमेंट नहीं करवाया जा रहा है। और जिस गाड़ी का अलाइनमेंट बेहतरीन होता है उसकी स्पीड जबरदस्त होती है, उसकी रोड पे पकड़ जबरदस्त होती है, उसके द्वारा एक्सीडेंट होने के चांसेस कम होते हैं। तो जिस व्यक्ति के द्वारा रित फॉलो की जाती है उसकी स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, सेफ्टी, कंपेरेटिबिलिटी और कंटिन्यूटी, कंफर्मिटी, ये सब अनुशासनता सब एक बेहतरीन तरीके की होती है। ये सब मेंटेन करने वाला कौन है? रित है। तो रित क्या है बेसिकली? किसका ड्राइवर है? इस चक्के का ड्राइवर। चक्रम ऋतस्य का ड्राइवर कौन है? रित और वरुण है। कौन है? तो रित का संचालन करता वरुण है, जो संतुलन बनाने का। रित बेसिकली क्या है? संतुलन बनाने का, ठीक है। इसलिए इसे ऋतस्य रथावह कहा गया है। वरुण को क्या कहा? ऋतस्य रथावह, यानी रित को, ये इस रथ को चलाने वाला वरुण है। रित के रथ को कौन चलाएगा? वरुण चलाएगा। और ये चक्रम ऋतस्य को चलाते हैं। अब क्या है, वरुण है वो संपूर्ण ब्रह्मांड को रित के अनुसार चलाते हैं। वो देखते रहते हैं कि कहाँ पे रित में गड़बड़ आ रही है, कहाँ पे गड़बड़ नहीं आ रही है। ये वरुण के द्वारा ही क्यों चलाया जा रहा है? क्योंकि वरुण ने ही दिन और रात, वरुण के द्वारा ही दिन और रात पौधों की, जलधारा की, वर्षा की सृजनता की गई है। हमारे प्रकृति का निर्माण करता वरुण है। वरुण ने ये सब चीजें बनाई है और जो बनाता है वो चाहता है कि ये सभी एक व्यवस्थित तरीके से संचालित हो, इनके सामने कोई गड़बड़ नहीं हो। कोई गड़बड़ करता है तो उसको बाहर निकालने का प्रयास करता है और उसे दंड भी देता है। तो व्यवस्था बनाई किसने ये सारी की सारी? वरुण ने बनाई है। तभी तो cosmic order को फॉलो भी कौन करवाएगा? वरुण करवाएगा। तो वरुण क्या है? ऋत के देवता है। ये थी रित। आई समझ में क्या क्या चीजें थी रित के अंदर? रित क्या है? एक प्रकार की ब्रह्मांडीय नैतिक व्यवस्था। It is a cosmic moral order, it is a continuous moral order, it is a eternal moral order. एक प्रकार की क्या है? नियमितता है। It is a regularity, it is a discipline, it is a safety, security, continuity, conformity. क्या है ये? रित है। रित is a truth, रित is a force, रित is a power, रित is a freedom. ये सब मिलती है तो क्या बनता है? रित बनता है। रित हमारे जीवन में संतुलन लेके आती है, रित हमारे को असंतुलित होने से बचाती है। दूसरा कॉन्सेप्ट है रित बराबर सत्य। एक जगह ये भी होता है ना, सत बराबर रित, सत बराबर रित।
तो ये जो ऋत होता है तो सत्य क्या है बेसिकली? क्या है सत्य? जो वास्तविक है, that is real without any amendment, जिसके अंदर किसी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं हुआ है, जो कन्फर्मिटी है, नहीं जो वास्तविक है, जो वास्तविकता के साथ में अपनी एक रूपता दिखाता है, it is confirm with the reality, conformity with reality, वही तो सत्य है कि मैंने खाना खाया, अगर मैंने खाना खाया है तो वास्तव में सत्य है। अगर मैंने खाना नहीं खाया और मैंने बोल दिया खाना खाया, मतलब मेरे पेट के अंदर आग लग रखी है और मैंने झूठ भी बोल दिया, मतलब वो वास्तविक जो फैक्ट है, रियल फैक्ट के साथ में उसके साथ कन्फर्मिटी नहीं है। जैसे कि हमारे द्वारा जब भी घर से फोन आता है तो हमारे द्वारा बोला जाना, जब हमारे पिताजी माताजी या कोई भी परिवार का दादी दादी ऐसा कोई वो पूछते हैं अपने से तो क्या कर रहा है बेटा, पढ़ाई कर रहा हूँ, एक कॉमन रटा रटाया हमारा आंसर होता है। चाहे हम लोग उस दौरान में कोई फिल्म देख रहे हैं, सिनेमा हॉल के अंदर ही बैठे हुए, बेटा आवाजें किसकी आ रही है कि दादी साहब थोड़ा सा बाहर विवाह चल रहा है और कोई डीजे चल रहा है तो वो आवाजें कर रहे हैं, तो डिस्टर्ब तो होता होगा बेटा। पर बेटा एक तो बात बताइए, देव सो गए, अभी ब्याह जैसा हो रहा है। नहीं दादी साहब ये तो क्या होता है, जयपुर जैसी सिटियां हैं वहां पे देव सोवो और जागो, ब्याह तो हो जाते हैं। हाँ बेटा एकदम सही बात बोल रहा है, नहीं है क्या वैसे मुश्किल से तो ब्याह होते हैं, तो वो तो देव जागने का इंतजार करेंगे तब तक तो हमारी सगाई टूट जाएगी, ठीक है ना, किसी और का ही ब्याह हो जाएगा। तो हम लोग ऐसे पढ़ाई, इस प्रकार से हमारे द्वारा झूठ बोल दी जाती है। ये कॉमन थॉट है हम लोगों के द्वारा जो झूठ बोली जाती है, ऐसा रहता है व्यक्ति के द्वारा कॉमन झूठे यही बोली जाती है कि यार पैसे दे दे, पैसे जल्दी लौटा दूंगा, मेरे पास में पैसे हैं खूब सारे, ठीक है ना, पढ़ाई कर ली और नंबर झूठ बताना, ये ज्यादातर झूठे बोली जाती है। तो मतलब जो वास्तविक फैक्ट है उसके साथ में उसकी कन्फर्मिटी नहीं है, इसलिए वो क्या है, असत्य हो जाता है, वह अऋत हो जाता है। तो ये क्या था, सत्य। अब ऋत हम लोगों ने पढ़ तो ली, अब ऋत की क्या है उपयोगिता, what is the relevance of ऋत। ऋत की अलग अलग जगह उपयोगिता है। एक तो है प्रशासन में ऋत की उपयोगिता, कहां पर, प्रशासन में ऋत की उपयोगिता, रेलिवेंस ऑफ ऋत इन ऑफ ऋत इन एडमिनिस्ट्रेशन। प्रशासन में ऋत किस प्रकार से काम आता है, तो अभी क्या क्या बताया प्रशासन में क्या क्या करेगा, ये बैलेंस लेके आता है। क्या लेके आता है, balance, law and order, law and order, व्यवस्था लेके आता है प्रशासन के अंदर। क्योंकि प्रशासन का काम ही क्या है बेसिकली, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। और ऋत भी जिसकी बात करती है, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था की बात करती है, ऑर्डर की तो बात करती है ऋत। फिर ऋत क्या लेके आता है प्रशासन के अंदर, अनुशासन लेके आता है। क्या, डिसिप्लिन।
डिसिप्लिन लेके आता है ऋत। अगर हम लोग ज़्यादातर प्रशासन के अंदर अनडिसिप्लिन्ड होते हैं, ज़्यादातर डिसिप्लिन की अनडिसिप्लिन की कार्रवाइयाँ होती है, सोलह सीसी के नोटिस दिए जाते हैं, सत्रह सीसी के कोड ऑफ कंडक्ट के नोटिस दिए जाते हैं। क्यों दिए जाते हैं? अनुशासित नहीं है इसीलिए दिए जाते हैं। और जब प्रशासन के अंदर व्यक्ति के द्वारा ऋत फॉलो की जाती है तो वो अनुशासित होता है, अनुशासित होता है तो वो रेगुलर होता है, निरंतरता बनाए रखती है। क्या बनाए रखती है? रेगुलर। व्यक्ति रेगुलर ऑफिस जाएगा, रेगुलर अपना जितना भी काम दिया गया है उस काम को करेगा। बेसिकली क्या होते हैं, आप अगर आप प्रशासनिक अधिकारी बनते हो तो ज्यादातर प्रशासनिक अधिकारी ग्राउंड में ही घूमते रहते हैं कि साहब कहाँ पे है, साहब तो दौरे पे गए हुए हैं, साहब कहाँ पे हैं, दौरे पे गए हुए हैं। वो सारे ही दिन दौरे पे रहते हैं। जो उनका कोर्ट टाइम होता है, जैसे कोई एसडीएम साहब कोर्ट के अंदर उनके एक हजार रेवेन्यू की फाइलें चल रही है, निस्तारण कर ही नहीं रहे, साहब को लॉ का पता ही नहीं है, क्योंकि कोर्ट के अंदर सामने वकील आते हैं, वकील सवाल जवाब करते हैं, साहब उसके अंदर कंफर्टेबल नहीं है तो वो दौरे पे निकल जाते हैं गाँव में, ठीक है ना, एक गांव से दूसरे गांव के अंदर जा रहे हैं। तो आपके द्वारा रेगुलर काम नहीं किया गया तो वहाँ पे फाइलों का पुलिंदा ज़्यादा हो गया। जैसे बोला जाता है सुप्रीम कोर्ट में साढ़े चार लाख केस पेंडिंग है भारतीय न्यायपालिका के अंदर। इतने सारे जब केस पेंडिंग है मतलब रेगुलरिटी की कहीं ना कहीं पे कमी रहती है या लोगों की कमी रहती है, अधिकारियों की कमी है, जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, तो ये समस्या आती है प्रशासन के अंदर। कब आती है? जब रेगुलरिटी को फॉलो नहीं किया जाता। दूसरा क्या है, ये स्टेबिलिटी मेंटेन करता है। क्या मेंटेन करता है? स्टेबिलिटी। यानी बेसिकली जो शासन प्रशासन है एक प्रकार का ट्रस्ट होता है, न्यास होता है, जिसपे लोगों का विश्वास होना जरूरी होता है। और स्टेबिलिटी मेंटेन करता है उस विश्वास की। It maintain the trust. क्या मेंटेन करेगा? It maintain the trust. लोगों का उस पर्टिकुलर शासन प्रशासन पे विश्वास बना रहे। क्यों विश्वास बना रहे? उसके अंदर डिसिप्लिन है, उसमें स्टेबिलिटी है, उसमें रेगुलरिटी है। तो लोग जब किसी भी प्रशासनिक कार्यालय के अंदर जाएंगे तो वहां पे उनको पता है कि मेरा काम आज हो जाएगा, मैं अगर रजिस्ट्रार ऑफिस में जाऊंगा तो मेरी रजिस्ट्री हो जाएगी। तो शासन प्रशासन की क्या बनी रहती है? स्टेबिलिटी बनी रहती है। लोगों का विश्वास बनाए रखना जरूरी होता है। तो ऋत विश्वास जगाती है। विश्वास जब जगता है लोगों का तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अंदर और ज्यादा मजबूती आती है। तो हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम को मजबूत करने वाला सिस्टम कौन लेके आएगा? ऋत लेके आएगा। क्योंकि हमारी अभी निरंतरता क्या है लॉ एंड ऑर्डर की? डेमोक्रेसी तो है। तो डेमोक्रेसी को मेंटेन कर रखने के लिए हमारे को ऋत को फॉलो करना जरूरी होता है। जब व्यक्ति के द्वारा नियम फॉलो किए जाते हैं, क्योंकि ऋत क्या है? नियम कायदे, rules and regulations, rule and regulation.
नियम कायदों के अनुसार जब हमारा सिस्टम चलता है तो ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड से चलेगा, साथ के अंदर जो भी वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी है उसको फॉलो करेगा, और जहाँ पे वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी होती है वहाँ पे मेरिट को दर्जा दिया जाता है और मेरिट अकॉर्डिंग काम किए जाते हैं। आपने रूल एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं किए, मतलब हम आपने नियम कायदों को ताक पर रखा है, किसी ऐसे व्यक्ति को गलत फायदा दे दिया जो शासन प्रशासन के लिए तो खतरा ही है, हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं और हमारे समाज के लिए भी खतरा है, उसके द्वारा भ्रष्टाचार कालाधन फैलाया जाता है। ये कब होता है? जब रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते। तो ऋत शासन प्रशासन में क्या लेके आता है? नियम कायदों की बाध्यता लेके आता है, स्थिरता लेके आता है। और नियम कायदों से हम लोग चलेंगे तो किसी प्रशासनिक अधिकारी और प्रशासन के सामने क्या दिक्कत आ सकती है? कभी दिक्कत नहीं आ सकती। अगर मान लो कोई लोक सेवा आयोग नियम कायदों से काम करता है तो कोई भर्तियाँ कोर्ट में अटकेगी? कभी नहीं अटकेगी। निरंतर भर्तियाँ आएगी और लोगों के द्वारा एग्जाम दिए जाएँगे, पास किएँगे, वो रिकमेंड कर देंगे और भर्ती प्रक्रिया लगातार चलती रहेगी। तो गरीबी बेरोजगारी फैलेगी समाज में? नहीं फैलेगी। समाज में ये नियम कायदों को फॉलो नहीं करते ज्यादातर अधिकारी, तब दिक्कत आती है। क्यों नहीं फॉलो करते? क्योंकि ऋत को फॉलो नहीं किया जाता उनके द्वारा, सुरक्षा को मेंटेन करती है। ऋत बराबर क्या होता है? सिक्योरिटी। तो ऋत किसको मेंटेन, ये प्रशासन किसकी सुरक्षा मेंटेन करता है? देश की सुरक्षा मेंटेन करता है। तो सैनिक प्रशासन, प्रशासन का मतलब केवल ये नहीं कि सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ही प्रशासन होता है, सैनिक प्रशासन भी तो प्रशासन है। तो देश की सुरक्षा, यहाँ पे हमारी नागरिकों की सुरक्षा सब मेंटेन करेगा प्रशासन जब ऋत को फॉलो करेगा। ऋत बराबर क्या है? स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, यही तो ऋत है। फिर क्या लेके आता है? जरूरी। ऋत बोलता है व्हाट इज नेसेसिटी, क्या है? नेसेसिटी पे ध्यान देता है। ऋत मतलब ही नेसेसिटी है कि क्या जरूरी है। प्रशासन के द्वारा बार बार चीजें त्याग दी जाती है कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों भी नहीं नरसों, सोमवार को करेंगे। उन्हें यह मतलब ही नहीं है कि कौन सी चीज किस व्यक्ति के लिए जरूरी है। जरूरी चीजों पे ध्यान इसलिए नहीं दिया जाता प्रशासन का, क्योंकि उनके द्वारा रीत फॉलो नहीं की जाती। अगर किसी प्रशासन के द्वारा जरूरी चीजों पे ध्यान दिया जाता है तो मौसम आने से पहले ही उन लोगों के द्वारा नालियों की सफाई करवा दी जाती है और जो भी सीवरेज सिस्टम है उसको मेंटेन कर दिया जाता है। अदरवाइज दिक्कतें क्या रहेगी वहां पर? दिक्कतें ये आएगी कि कोई भी गाड़ी जा रही है वो सीधी की सीधी उस रोड के खड्डे में गिर जाएगी और अगले दिन न्यूज़ में खबर आएगी कि चार लोग गाड़ी सहित रोड के गड्ढे में समाये, अभी तक उनकी तलाश जारी है। बाइक सवार पत्नी सहित गड्ढे में गिरे और ठुड्डी तुड़वाई।
नालियों का चौक हो जाना, रोड पे बाढ़ आना। कारण क्या है कि जरूरी कामों पे वो ध्यान नहीं दिए जाते हैं। जरूरी ये है कि अभी समोसे आ गए, पहले समोसे खाएंगे, फिर मिठाई आ गई, मिठाई खाएंगे, अभी तो मुझे ननद की भौजाई की बेटी के ब्याह में जाना है, वो जरूरी है, ड्यूटी जरूरी नहीं है। तो प्रशासन जब ऋत को फॉलो करता है तो जरूरी चीजों पे ध्यान दे के आता है, वो कन्फर्मिटी लेके आता है। इस क्या लेके आता है? ऋत बराबर क्या है? कन्फर्मिटी। यानी कि जो आपके द्वारा रूल एंड रेगुलेशंस फॉलो किए जाते हैं वो रूल्स एंड रेगुलेशन यहाँ पे कंफर्म है, वो तो कन्फर्मिटी है, तो एक कन्फर्मिटी लेके आता है। ये इनर मोरालिटी को जन्म देता है। किसको? इनर मोरालिटी, आंतरिक मोरालिटी को, मोरालिटी, ईमानदारी, ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, सत्यनिष्ठा, इन सब चीजों का जन्म किससे होगा? ऋत से। प्रशासन धारणीय विकास पे ध्यान देगा। कब दे पाएगा? जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, जब ऋत को फॉलो करेगा, संसाधनों का वो सही उपयोग करेगा, उसके द्वारा पर्यावरण का संरक्षण करने पे ध्यान दिया जाएगा। किसी भी प्रशासन के द्वारा अरावली के अवैध खनन को रोका जाएगा, अवैध बजरी खनन को रोका जाएगा। वहां पे उनके द्वारा कोई अलॉटमेंट नहीं कर दिया जाएगा कि अरावली को फोड़ दो, क्या फर्क पड़ता है, पहाड़ का क्या लेना देना, मानव के लिए जरूरी है। और आप अरावली को तोड़ दोगे और गुड़गांव बसा दोगे, ये गुड़गांव में कंक्रीट के जंगल बना दोगे, वास्तविक जंगलों को तोड़कर। तो ये कब होता है? जब हम लोग यहाँ पे परंपरा नियम कायदों को फॉलो नहीं करते। जब नियम का परंपराओं पे ध्यान दिया जाता है तो कोई प्रशासन किसी भी समाज धर्म की परंपराओं पे आघात नहीं पहुंचाता, उन परंपराओं का वो संचालन करता है। तो सं-, जो भी प्रशासन होता है उसके द्वारा मेलों का सही ढंग से आयोजन करवाना, जो भी परंपराएं होती है अलग-अलग धर्मों समाजों की, उनको रेगुलरली फॉलो करवाना। ये कब करवा पाता है? जब वो रीत को फॉलो करता है, क्योंकि उसे इनका पता है कि परंपराएं कितनी जरूरी है व्यक्ति के लिए। और जब रीत को फॉलो करता है तो फियरलेस हो जाता है। रीत बराबर क्या है? बहादुरी। क्या बन जाएगा वो? फियरलेस, फियरलेस, और बहादुरी से अपना काम कर पाएगा। तो प्रशासन में ये उपयोगिता होती है, इसकी ऋत की ये उपयोगिता होती है। उसके बाद में आता है किसमें? अनऋत। क्या आता है? अनऋत। ऋत मतलब अनऋत भी तो रहेगा। तो जब अनऋत को फॉलो किया जाता है तो क्या क्या रिजल्ट आते हैं ये भी थोड़ा सा देख लेते हैं। दूसरा क्या है? अनऋत। अगर आप अनऋत मतलब क्या है? असत्य।
अनृत बराबर क्या रहेगा? असत्य रहेगा। तो अनृत यानी कि ऋत को फॉलो नहीं करना ही क्या है? अनृत है। जब हमारे द्वारा ऋत को फॉलो नहीं किया जाता, हम लोग कौन से युग में जी रहे हैं? कलयुग के अंदर जी रहे हैं। कलयुग के दो मतलब होते हैं, जहां पे नाश मनुष्य पे छाया रहता है, उसका विवेक मरा हुआ रहता है, और जहां पे कल पुर्जों से व्यक्ति का जीवन संचालित होता है, जहां पे कारखानों से व्यक्ति का जीवन संचालित होता है, वह युग होता है कली युग। कल युग, कल पुर्जे। हम लोग धीरे धीरे हमारे बॉडी भी कल पुर्जों से चलनी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। हाथ टूट जाएगा, हम लोग नया हाथ लगा लेंगे, मशीनें बन जाएंगे। अगले थोड़े सालों के बाद में हमारे काम करने वाले भी रोबोट होंगे। आपको पढ़ाएगा भी कौन? रोबोट। और पढ़ेगा भी कौन? रोबोट। फिर हमारा क्या काम? हमारा कोई काम नहीं रहेगा और हमारे को धरती छोड़नी पड़ेगी। ये कब होगा? जब अनृत कार्य किए जाते हैं। तो अनृत जब व्यक्ति करता है या व्यक्ति के द्वारा ऋत फॉलो नहीं की जाती, तब आती है कोरोना। तो कोरोना is a महामारी, पेंडेमिक, महामारी आती है। मंकी पॉक्स आता है, कोरोना आता है, स्मॉल पॉक्स आता है, खूब सारे पॉक्स आते हैं। फिर हमें वो पैक कर देते हैं और पैक करने के बाद में हम लोगों को वहां पहुंचा दिया जाता है जहां पे हम लोग पहुंचना नहीं चाहते। नहीं पहुंचना चाहते तो ऋत को फॉलो करो। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। मौसम की अनियमितता, इरेगुलरिटी ऑफ मौसम, मॉनसून, इरेगुलरिटी ऑफ मौसम, मौसम की अनियमितता, मौसम की कब बारिश हो जाएगी, कब गड़े पड़ जाएंगे, किसी को ही नहीं पता है। ओले पड़ते हैं, पता ही नहीं रहता। एकदम से गाड़ी खड़ी करी, गाड़ी फूटी हुई मिली, अरे क्या हो गया, कि पत्थर बरसे थे ऊपर से। पत्थर क्यों बरसे? क्योंकि यहाँ पे पाप छा गया धरती पर। पाप छाने का मतलब हम लोगों ने ग्लोबल वार्मिंग को प्रमोट किया, क्लाइमेट चेंज को प्रमोट किया कि साहब जकार्ता तो डूबने वाली है, बॉम्बे डूब जाएगा, न्यूयॉर्क डूब जाएगा। क्यों डूबेगा? सी राइज के कारण। ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में आग लग गई, अमेज़न के जंगलों में आग लग गई, अरुणाचल ये हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के अंदर जंगलों में आग लग जाती है। बारिश के मौसम में हिमाचल नहीं जाएंगे यार, क्यों? लैंडस्लाइड होता है। किन्नौर जिला, कारण क्या है? मौसम की अनियमितता, क्लाइमेट चेंज। हम लोगों ने इतनी ज़्यादा अनियत फैला दी है, अनियत कर गए जी हम लोग अनियत के रास्ते पे जाते हैं। हमें पता ही नहीं है सर्दियों में बारिश होगी, गर्मियों में बारिश होगी। नहीं, पहले एक पता लगता था जी इस मौसम में बारिश होगी, इसमें सर्दी पड़ेगी। अब अनियमितता आ गई, कौन सा मौसम लंबा चलेगा ये भी पता नहीं। एक्सट्रीमिज्म आ गया है मौसम का, पचास डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाना और माइनस के अंदर टेम्परेचर चला जाना, ये अनियमितता ही तो है मौसम की। फिर लिखो भ्रष्टाचार, काला धन, करप्शन फैलता है, ब्लैक मनी, यानी व्यक्ति के द्वारा असत्य साधनों का, यानी गलत साधनों का उपयोग करना, ब्लैक मनी, करप्शन को बढ़ावा मिलता है। उसके अलावा कौन सा विकास होता है? Unsustainable development, unsustainable development USD, यानी जब से यूएस डॉलर आया है दुनिया के अंदर तो पूंजीवाद को बढ़ावा मिला, और जैसे जैसे पूंजीवाद को बढ़ावा मिलता है वैसे वैसे अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट भी बढ़ता जाता है। तो unsustainable is directly proportional with USD. जितना ज़्यादा हम लोग डॉलर की तरफ भागेंगे उतना ही ज़्यादा अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे। भागना किसकी तरफ है? रुपए की तरफ, टका की तरफ, कौड़ी की तरफ, पैसों की तरफ, जो हमारे ओरिजिनल माध्यम है। यहाँ पे हम लोग इनमें काम चला लेंगे, कौड़ी के भाव में, टका, टके का समूह लेके रह जाना, ठीक है ना, पैसों के मोल में, इतने में से काम चल जाएगा, यानी कम में संतुष्टि हो जाएगी। संतुष्टि जरूरी है। तो अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है जब हम लोग एनरित को फॉलो करते हैं, जलवायु परिवर्तन आता है, पर्यावरण असंतुलन आता है। लिख लो, क्लाइमेट चेंज और पर्यावरण असंतुलन, एनवायरमेंटल डिसबैलेंस। ईडी आती है। फिर ईडी कब आती है? जब हम लोग गलत काम करते हैं। तो एनवायरमेंटल डिसबैलेंस भी कब आता है? जब हम लोग गलत काम करते हैं। तो ईडी बराबर एनवायरमेंटल डिसबैलेंस और ईडी बराबर गलत काम। ईडी कभी नहीं आएगी अगर हम लोगों के द्वारा गलत तरीके से पैसा नहीं कमाया गया है तो। बाद में हम आरोप किसी पे भी लगा सकते हैं कि साहब उन्होंने ईडी भेज दी, ये ईडी आ गई, समझ आ गया, और हमारी जीडी ले गई, ठीक है, कुछ नहीं लेके जाती। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है? Global warming, G W, global warming किस कारण से? एनरित से। ग्लोबल वार्मिंग बेसिकली क्या है कि जो ऋत है वह ऋत आदित्य को सिक्योर करती है, और आदित्य कौन है? सूर्य। ऋत धरती को तो प्रोटेक्ट करती है, अवनी को प्रोटेक्ट करती है, अदिति को प्रोटेक्ट करती है और आदित्य को सिक्योर करती है। तो धरती का प्रोटेक्शन कौन करेगी? ऋत करेगी। और सूर्य को सिक्योर कौन करेगी? सुरक्षित कौन रखेगी? ऋत रखेगी। अब सूर्य क्या है कि अनबैलेंस हो रहा है, सूर्य अनबैलेंस हो रहा है मतलब ताप ज्यादा दे रहा है, ताप ज्यादा दे रहा है मतलब ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है मतलब ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ग्लेशियर पिघल रहे हैं मतलब बाढ़ आ रही है, बाढ़ आ रही है मतलब सी राइज हो रहा है, सी राइज हो रहा है मतलब शहर डूब रहे हैं, शहर डूब रहे हो रहे हैं मतलब माइग्रेशन आ रहा है, माइग्रेशन आ रहा है मतलब एक जगह पे आबादी बढ़ रही है, एक जगह पे आबादी बढ़ रही है मतलब कच्ची बस्तियां आ रही है और अराजकता फैल रही है, अराजकता फैल रही है, कच्ची बस्तियां आ रही है, गंदगी आ रही है, तो महामारी आ रही है, लोगों के द्वारा लोगों को मारा जा रहा है, लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ रहा है। क्या ऐसी धरती पे हम लोग रहना पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। तो रोकना किसको है?
ग्लोबल वार्मिंग को। ग्लोबल वार्मिंग ही इन सब की जन्म देगी सबको, ठीक है? कानून व्यवस्था का हनन, breach of law and order. Law and order को हम लोग नहीं मानते। ये क्या होता है कानून? कानून को तो मैं चिट्टी अंगुली पे नचाता हूँ, जैसे भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन को अपनी अंगुली पे नचा लिया था, वैसे ही मैं भी लॉ एंड ऑर्डर को ऐसे ही मानता हूँ, कोई फॉलो नहीं करता। अपनी गाड़ी तो यहीं चल लिया तो ठीक है, दम है तो पास कर वरना बर्दाश्त कर, ठीक है ना, हॉर्न ओके प्लीज। हम लोग ऐसे ही चलेंगे। और हम लोग लाल बत्ती क्या होती है? लाल बत्ती चचा हमारे विधायक हैं, हम लोग किसी की नहीं मानते। नहीं है क्या रोड आपके पिताजी की है? जी बेशक हमारे पिताजी की है, ठीक है। आप कौन होते हैं? बोला तेरी बात कराऊं। सबसे ज्यादा दिक्कत कहाँ पे पुलिस कांस्टेबलों के साथ? जैसे ही हमारे को जब हमारी गाड़ी पकड़ी जाती है तो उस दौरान हमारा हाथ अपने लाइसेंस पोल्यूशन पे नहीं जाता, हमारा हाथ सीधा फोन पे जाता है। फोन से हम लोगों के द्वारा जो पुलिस वाले होते हैं वो तो हमारी गाड़ी को अलग खड़ी करके रखते हैं, हम लोग फोन पे डायल शुरू कर देते हैं, फोन करते हैं और गाड़ी पकड़ ली। अगला ही पूछता है यार मैं क्या करूँ, गाड़ी पकड़ ली तो लो बात करो। तो कई लोग तो फर्जी में बन जाते हैं कि मैं कहीं का कमिश्नर बोल रहा हूँ, डिप्टी बोल रहा हूँ, एसडीएम बोल रहा हूँ, कलेक्टर बोल रहा हूँ। फिर वो अगला भी देखता है हाँ साहब हाँ साहब, छोड़ता हूँ छोड़ता हूँ। इस प्रकार से की जाती है। तो भाई साहब ऑर्डर ही फॉलो कर लो, हेलमेट पहन के चलो, सीट बेल्ट लगा के चलो, पोल्यूशन बना के रखो, स्पीड में मत चलो, क्यों फोन निकालने की जरूरत ही कब आएगी। कई बार दिक्कत ये आ जाती है जब आपको कैमरा पकड़ लेता है और घर पे हमारे क्या आ जाता है, निमंत्रण पत्र आ जाता है कि भाई साहब आपको कोर्ट में पेश होना है, इतने का जमा कराना। उस दिन फोन किसको करे? <laughs> फिर हम लोग वकील को फोन करते हैं। जज से सेटिंग है क्या, यानी कि व्यक्ति के द्वारा कानून के जो लोग होते हैं उनसे सेटिंग शुरू करवा दी जाती है। छोटे छोटे मैटर्स ये फॉलो ही कर लेते हैं, आप लोग दुविधा में आते ही नहीं। ये हमारे साथ में कॉमन समस्याएँ हैं। तो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखना हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर हमारे लिए है। हम लोग लॉ एंड ऑर्डर को दुश्मन समझते हैं कि कानून को तोड़ता हूं तो मैं बहादुर हूं, कानून को फॉलो करने वाले कमजोर लोग होते हैं। यार तू लाल बत्ती पे खड़ा है, हमारी मजाक बना दी जाती है। अरे चल चल कोई नहीं देख रहा, मैं हूं ना, इनसे क्या डरना, ठीक है ना। और नाम भी अलग अलग रख देते हैं। पुलिस का भी तो एक सम्मान होता है, हमारे द्वारा उन्हें कुछ ही बोल दिया जाता है ठा करके। यानी कि व्यक्ति का वहां पे हम लोग पावर दिखाते हैं, रियल पावर है कानून फॉलो करने के अंदर। कोई नहीं आ रहा, निन्यानवे पे लाइट है, अकेला ही खड़ा हूं मैं, और मैं वहां पे खड़ा रहूंगा। कुछ जगहों पे नहीं खड़ा रहना चाहिए। अगर आप वहां पे खड़े हो, पीछे से कौन आया यार, आपको सीधा का सीधा ऊपर पहुंचा देगा। कुछ जगहों पे नहीं खड़ा होना है, ये वास्तविकता भी है, ठीक है ना। वहां पे हम लोग खड़े रहते हैं, पीछे से गाड़ी स्पीड में आती है क्योंकि उसको रुकना नहीं है, वहां पे दिक्कत हो जाती है। जहां पे फॉलो किया जा रहा है ऑर्डर, वहां पे फॉलो ही करना होता है हमारे को। समझ में आ गया? अपराध को बढ़ावा देती है, क्राइम्स।
क्राइम्स को बढ़ावा दिया जाता है अनृत के कारण। तो एक प्रकार का ये अनृत देता है। फिर अंत के अंदर किसका उपयोग हमारे खुद के लिए भी तो होना चाहिए ना। लास्ट लिखो मानव के लिए उपयोगिता, relevance for human being, relevance for human being, relevance for human being, मानव के लिए ऋत की क्या उपयोगिता है, ठीक है। ऋत लिखो नैतिक व्यक्तित्व का विकास, मोरल पर्सनैलिटी, मोरल पर्सनालिटी। हर व्यक्ति का एक उद्देश्य होता है कि वो मोरल पर्सनैलिटी बने। हर कोई व्यक्ति बिल्लू सांडा नहीं होता, ठीक है ना, जिसके द्वारा बोला जाए जी मैं तो खलनायक बनूंगा। ज्यादातर जो व्यक्ति है उनका उद्देश्य क्या रहेगा, मोरल व्यक्ति बनने का। हर व्यक्ति क्या बनना चाहता है, हीरो बनना चाहता है, नैतिक व्यक्तित्व बनना चाहता है। बहुत ही कम होते हैं, कई बार व्यक्ति जैसे फंस जाता है जी मैं गलत रास्ते पे आ गया, उसको भी रियलाइज होता है बाद के अंदर, ठीक है ना। तो जो एथिस्ट होते हैं बोलते हैं कि मैं भगवान में विश्वास नहीं करता, ये टेम्परेरी होता है, एक ना एक दिन उनमें विश्वास जागता ही है। परमानेंट तो क्या है, थीज्म, विश्वास करना, और अविश्वास करना नॉन परमानेंट है, क्योंकि अविश्वास का विश्वास में बदल जाएगा पता ही नहीं है, ये भी तो चीज होती है। तो हमारे को मोरल व्यक्तित्व कौन बनाती है, रीत। हमारे को डिसिप्लिन्ड, अनुशासित बनाती है, डिसिप्लिन्ड, अनुशासित बनाएगी कौन, रीत बनाएगी। हमारे को रेगुलर बनाएगी किसी भी काम में, कौन बनाएगी, हमारी सुरक्षा इंश्योर करेगी, सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी इंश्योर करेगी कौन, रीत। ये सब चीजें हम लोग चाहते हैं। हम लोगों की सुरक्षा संबंधी बहुत सारी जरूरतें होती है। सुरक्षा कब आती है, जब हम लोग कोई रेगुलर काम करते हैं, तब हमारी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आती है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी आती है। हमारी सुरक्षा कब मेंटेन रहती है, जब हम लोग एक निश्चित जगह पे रहते हैं। क्या हमारे द्वारा रोज घर बदले जाते हैं? नहीं जी, मैं तो आज इस घर में था और कल इस घर में हूँ, परसों इस घर में हूँ, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं रहेगा। यानी एक साधु होता है, उसका भी एक निश्चित स्थान होता है, उसके द्वारा भी नियमित दिनचर्या को फॉलो किया जाता है। तो नियमित रेगुलरिटी लेके आता है रीत। और जो इर्रेगुलर है वो किसी भी चीज का नहीं है, उसके जीवन में एक ही थॉट भी नहीं है, ना किसी प्रकार का रेगुलरिटी है। ये हमें क्या बनाती है, परमार्थी और पुरुषार्थी। परमार्थी, परमार्थी कब बनते हैं हम लोग, जब हम लोग बहादुर होते हैं, जब हम लोग सिक्योर होते हैं, अनुशासित होते हैं, हमारे पास में कुछ देने को होता है। और ये हमें क्या बनाती है, कर्मशील पुरुषार्थी। पुरुषार्थी। जब व्यक्ति सब कुछ ये फॉलो कर रहा है तो ऑटोमेटिकली वो किस पे ध्यान देगा, कर्मों पे ध्यान देगा। कर्मों पे ध्यान दे रहा है मतलब वो क्या है, पुरुषार्थी है। उसे सुख मिलता है, वैभव मिलता है, हैप्पीनेस, हैप्पीनेस। साथ में क्या मिलेगी? प्रॉस्पेरिटी। ऋत किसका देवता है? प्रॉस्पेरिटी का। और जब आपको संतुष्टि मिल जाएगी, सेटिस्फिकेशन, तो क्या मिलेगा? मोक्ष मिल जाएगा। मोक्ष भी दिला दिया इसने। और व्यक्ति प्रकृति का रक्षक रक्षक बनता है। किसका रक्षक? प्रकृति का, protector of nature, of nature, प्रकृति का रक्षक बनता है। व्यक्ति के जीवन में निरंतरता आती है, निश्चितता आती है, अनुशासन आता है। जब किसी व्यक्ति के पास में ये गुण होते हैं, स्टेबिलिटी होती है, रेगुलरिटी होती है, कन्फर्मिटी होती है, डिसिप्लिन होता है, तो समाज में उस व्यक्ति की एक विश्वसनीयता बनती है। और हम सभी लोगों का ये प्रयास रहता है कि समाज में हमारी विश्वसनीयता बने, लोग हम पे विश्वास करें, हमें विश्वसनीय माने। ये सब आएगा जिससे ऋत को फॉलो करने से। ऋत फॉलो करो, सारे गुण विकसित हो जाएंगे। यही क्या है? ऋत। कोई कंफ्यूजन ऋत में? किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं है। बंद कर दिया जाए, कोई भारी।